हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार और संजीवनी सीरीज में आप सभी का मोस्ट वेलकम। तो बेटा हमारी संजीवनी सीरीज जिसमें हमारा लास्ट टॉपिक चल रहा था animal kingdom, जिसमें एक लेक्चर हमारा हो चुका है और रिमेनिंग फोर लेक्चर बचे हुए हैं, जिसमें टू लेक्चर में हम नॉन कॉर्डेट और रिमेनिंग टू लेक्चर में हम कॉर्डेट आपके ब्रेन की लाइब्रेरी में सेट करने वाले हैं, ठीक है। तो यहां इन फोर लेक्चर के बाद हमारी सीरीज एंड हो जाएगी, ठीक है, और इलेवेंथ का पूरा सिलेबस हमारा एंड हो जाएगा और ट्वेल्थ का सिलेबस पैरेलली हम द्रोणा सीरीज में लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। तो जिनको ट्वेल्थ करना है वो द्रोणा सीरीज पैरेलल आप ज्वाइन कर सकते हो और द्रोणा सीरीज में भी हमारे सिर्फ तीन ही चैप्टर बचे हुए हैं, ठीक है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव हेल्थ और human health and disease. Remaining chapter हम द्रोणा सीरीज में करा चुके हैं। क्लियर है बिल्कुल? तो स्टार्ट करते हैं बेटा। आज का टारगेट क्या है देख लो। आज हम लोग PORIFERA कवर करने वाले हैं, phylum Porifera, phylum Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes और एस्केलमिन्थीज, ठीक है। ये फाइव phylum आज हमारे टारगेट हैं, ठीक है। एक एक करके स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एनसीईआरटी की सारी लाइनें मैंने ले ली है क्योंकि एनसीईआरटी की लाइन नहीं छूटनी चाहिए और एनसीईआरटी के एग्जाम्पल नहीं छूटने चाहिए, ठीक है। कंसेप्ट सारे मैं ऐड कर दूंगा, लास्ट में कंपाइल मैं करा दूंगा, कंपाइल करा के दो मिनट में आपके मतलब यहां सेट हो जाएगा, ठीक है। कंपाइल करा करके कि बेसिक फीचर सबके कंपाइल कर दो तो आपको याद रहेगी परमानेंटली चीजें, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं phylum porifera. पॉरी मतलब पोर, फेरा मतलब बियरर। ऐसे एनिमल जो पोर बियरर हैं, पोर को धारण करते हैं, जिनकी बॉडी छिद्र युक्त होती है, उनको हम पॉरीफेरेंस बोलते हैं, ठीक है। और अगर एवोल्यूशन की बात करते हैं तो पॉरीफेरेंस बने कैसे थे भाई? किंगडम एनिमेलिया के पहले एनिमल पॉरीफेरेंस हैं, ठीक है। तो मैंने बताया भी था आपको कि flagellated, flagellated protozoa, flagellated protozoa aggregate हुए, मिलकर के उन्होंने एक सिंपल सा ऑर्गेनाइजेशन बनाया, इसको बोलते हैं सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। और इस ऑर्गेनाइजेशन ने आगे जाकर के मल्टी सेलुलर एनिमल का, किंगडम एनिमेलिया का पहला animal multi cellular animal poriferans यानी PORIFERA का, phylum porifera में मिलने वाले एनिमल्स का, ठीक है, फॉर्मेशन किया। तो इस तरीके से एवोल्यूशनरी यानी कनेक्टिंग लिंक, इस तरीके से कह सकते हो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ से पॉरीफेरेंस का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। तो पॉरी मतलब पोर, फेरा मतलब bearer, pore bearing animal.
ठीक है, पोर बेयरिंग एनिमल्स, ये पॉरीफेरेंस होते हैं। They are generally marine but some present in fresh water. अब फ्रेश वाटर में कौन से मिलते हैं ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर मैं फ्रेश वाटर की बात करता हूं, अच्छा जनरली कैसे, जनरली मैरीन होते हैं। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं इसी में ऐड कर दूंगा। Some present in fresh water, some present in fresh water. अब फ्रेश वाटर में कौन से मिलते हैं? फ्रेश वाटर में आपको एक ही नाम याद रखना है, स्पॉन्जेला। जैसे क्वेश्चन इसी पर आता है, स्पॉन्जेला, ठीक है, Spongella, Spongilla, fresh water sponge में आती है स्पॉन्जेला, ठीक है। तो they are generally marine but some some present in fresh water. तो फ्रेश वाटर का एग्जांपल स्पॉन्जेला, क्योंकि स्पॉन्जेला का डायग्राम यहां दे रखा है इन्होंने, ठीक है, स्पॉन्जेला का डायग्राम यहां दे रखा है इन्होंने इसलिए, ठीक है। एंड मोस्टली एसिमेट्रिकल, क्वेश्चन आता है स्पॉन्जेस कैसे होते हैं, और मैं ऑलरेडी इससे पहले चैप्टर में बताया भी था कि मोस्टली स्पॉन्जेस एसिमेट्रिकल होते हैं but some show radial symmetry, some show radial symmetry, ठीक है, हम ऐड भी कर देते हैं, सम शो रेडियल सिमेट्री, ठीक है। अब जैसे, ठीक है, अगर मैं साइकोन की बात करता हूं तो रेडियल सिमेट्री देखने को मिल रही होगी आपको, ठीक है। तो भाई किसी के अंदर रेडियल, भाई कुछ के अंदर रेडियल सिमेट्री होती है, बट मोस्टली कैसे होते हैं, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं, मोस्टली मैरीन होते हैं, पर एक्सेप्शनल केस तो सब जगह मिलते हैं, ठीक है। दीज आर प्रिमिटिव, मैंने कहा सबसे पहले प्रिमिटिव मल्टी सेलुलर एनिमल्स हैं, प्रिमिटिव सबसे पहले किंगडम एनिमेलिया में सबसे पहले जो आए थे वो कौन थे, पॉरीफेरन्स, ठीक है। इनका हैबिटेट क्या था, आप बोलोगे mostly marine but some present in fresh water. Sessile, sessile का मतलब होता है अटैच विद सॉलिड सरफेस, बिल्कुल प्लांट की तरह होते हैं, ठीक है। तो multi cellular and have cellular level of organisation, ये तो मैं याद ही करा चुका हूं आपको इससे पहले वाले चैप्टर में। सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, सिसाइल होते हैं, सिसाइल। सिसाइल का मतलब क्या होगा, attach with, attach with solid surface, solid सरफेस। भाई सॉलिड सरफेस से अटैच होते हैं उसको सिसाइल बोलते हैं, सिसाइल, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो स्पॉन्ज सिसाइल होते हैं, ठीक है, सॉलिड सरफेस से अटैच्ड होते हैं, क्लियर है बिल्कुल। तो ये बेसिक फीचर समझना। और तीन डायग्राम दे रखे हैं, एक तो दे रखा है पॉरीफेरेंस के अंदर साइकॉन का, साइकॉन का दे रखा है, ठीक है, साइकॉन। दूसरा, ठीक है, यू स्पॉन्जिया बाथ स्पॉन्ज होती है, यू स्पॉन्जिया मतलब bath sponge, Euspongia bath sponge बोलते हैं उसको, यू स्पॉन्जिया। और तीसरा तो देख ही रहे हो आप, Spongilla fresh water sponge, Spongilla fresh water sponge. तो तीन स्पॉन्ज आपको याद रखने ही पड़ेंगे, डायग्राम भी, साइकॉन, ठीक है, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है, ठीक है, रेडियल सिमेट्री मिलती है, और ये बाथ स्पॉन्ज है, ठीक है, आपको याद रहेगा, ठीक है। और तीसरा आपको ध्यान रखना है आपको, ठीक है, स्पॉन्जेला, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस पे आते हैं स्पॉन्जेला के ऊपर, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है। कुछ चीजें खास हैं जो औरों के अंदर नहीं मिलती, जो उसके अंदर मिलती हैं, ठीक है। सिमेट्री आपको समझ में आई क्या, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं बट सम सो रेडियल सिमेट्री, ठीक है। तो यहां तक कोई डाउट शाउट, रेडियल में भी एक एग्जांपल लिख दो, साइकॉन, साइकॉन, ठीक है, एग्जांपल डाल दिया है मैंने जिससे कि आपको याद रहे। आगे बढ़ते हैं। अब इस पॉरीफेरेंस का सबसे स्पेसिफिक फीचर क्या है भाई, आपसे पूछा जाए भाई पोर बियरर हैं, तो पोर बियरिंग की वजह से इनकी बॉडी के अंदर एक सिस्टम जनरेट होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं वाटर कैनाल सिस्टम, जो समझ रहे हो इनका स्पेसिफिक फीचर है। एक होता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो एकाइनोडर्म का स्पेसिफिक फीचर है, इन पर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो पॉरीफेरेंस का जो स्पेसिफिक फीचर है वाटर कैनाल सिस्टम, जो बहुत सारी जगह यूटिलाइज होता है, ठीक है, कहां कहां इसका यूटिलाइजेशन है मैं आगे बात करता हूं, पहले सम, समझो कि है क्या ये वाटर कैनाल सिस्टम, समझना मेरी बात। तो सबसे पहले समझाऊंगा water canal system. Water canal system, अब क्या होता है वाटर कैनाल सिस्टम, समझो वाटर कैनाल सिस्टम है क्या, देख लो एक मिनट। अब वाटर कैनाल सिस्टम है क्या, एक मिनट देख लो, ठीक है, ठीक है, एक मिनट देखो।
इसकी यहाँ हम थोड़ी सी ओपनिंग दिखाते हैं, समझना, ये हम एक मतलब स्पॉन्ज का डायग्राम ड्रॉ कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ओके, सॉरी, एक स्पॉन्ज का डायग्राम ड्रॉ कर रहे हैं, समझना। यहां जो दिख रहा है ना, ये स्ट्रक्चर ऑफ पॉरीफेरेंस है, ठीक है। इसको थोड़ा अलग से भी दिखा सकते हो कलर से, ठीक है। और कुछ सेल्स भी दिखा देंगे इसके अंदर, जो पोर्स क्रिएटिंग सेल्स होती हैं, ठीक है। कलर चेंज कर देते हैं। पोरोसाइट्स, पोर क्रिएटिंग सेल्स, इस तरीके से सेल्स ही पूरी बॉडी पर पोर को जनरेट करते हैं, पोरोसाइट्स, समझना। इस तरीके स्ट्रक्चर हो गया। सिसाइल होते हैं, सिसाइल मतलब attach with solid surface, solid surface से अटैच होंगे, attach with solid surface, sessile, ठीक है। अब इनके जो इनर सरफेस होती है, इनर सरफेस जो अंदर होती है, यहां पर स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर देखेंगे आपको, फ्लैजिलेटेड सेल्स होंगे, आप पूरे में भी ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। अब इनमें क्या है, इस तरीके से ये कॉलर बना होगा और अंदर फ्लैजिला होगा, फ्लैजिलेटेड, ठीक है, फ्लैजिलेटेड। तो एक एक दो बना देते हैं, चलो, फ्लैजिलेटेड, ठीक है। तो फ्लैजिलेटेड सेल पूरे इंटरनल अरेंज होते हैं, ठीक है। और आउटर साइड देखोगे ना तो यहां पर पिनेकोसाइट्स होते हैं, पिनेकोसाइट्स, आउटर लेयर जो बनाते हैं पिनेकोसाइट्स बनाते हैं, ठीक है। कुछ बना देते हैं पिनेकोसाइट्स, और बीच के अंदर यहां डिफरेंट टाइप के सेल्स, स्पॉन्जिन फाइबर एटसेट्रा, समझाता हूं। यहां पर अगर देखोगे ना तो इस तरीके से स्पिक्यूल्स भी होते हैं, कांटे, स्पिक्यूल्स, ठीक है। और साथ में यहां फाइबर भी होते हैं, कुछ स्पॉन्जिन फाइबर, स्पॉन्जिन फाइबर्स जो इसका स्केलेटन बनाने का काम करते हैं। इसके अलावा यहां डिफरेंट टाइप के अमीवा, अमीवॉइडल सेल भी देखने को मिलते हैं, जो किसी भी सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं लाइक अ स्टेम सेल, ये अमीवॉइडल सेल। तो ये स्ट्रक्चर पूरा का पूरा आता है इस तरीके से। अगर मैं वाटर की बात करता हूं तो वाटर वाटर की जो एंट्री होगी ना, वाटर एंटर कहां के थ्रू करेगा, ये यहां से होता हुआ ये इसमें एंटर करेगा इस कैविटी के अंदर, और फ्लैजिला क्या काम करेंगे, इस वाटर, वाटर को तुरंत मूव कराएंगे आउटसाइड, ये आउट। तो वाटर की जो एंट्री होगी कहां से होगी, आउट कहां से होगा, समझना। तो जो वाटर एंटर कर रहा है ना, तो इन सेल्स को बोलते हैं ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोसाइट्स, ठीक है। ऑस्टियोसाइट से वाटर कहां जा रहा है, ऑस्टियोसाइट से वाटर एक कैविटी के अंदर जा रहा है। इस कैविटी को हम क्या बोलेंगे, स्पॉन्जोसील। स्पॉन्जोसील से होता हुआ वाटर कहां निकल रहा है, बाहर। किसके थ्रू निकल रहा है, इस ओपनिंग को हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ऑस्कुलम। यानी अगर वाटर की बात की जाए तो वाटर का फ्लो ऑस्टियोसाइट से स्पॉन्जोसील, स्पॉन्जोसील से ऑस्कुलम, ऑस्कुलम से होता हुआ सीधा बाहर। तो वाटर का जो फ्लो देखोगे तो कुछ इस तरीके से फ्लो हो रहा है, वाटर एंटर कर रहा है, एंटर एंटर एंटर, तो इस तरीके से एक वाटर करंट जनरेट हो रही है, समझ रहे ना मेरी बात। वाटर सीधा अंदर जा रहा है, बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, समझ रहे हो। तो ऑस्टियोसाइट से एंटर करता है कैविटी के अंदर, इसको स्पॉन्जोसील बोलते हैं, ठीक है। और एक सिंगल ओपनिंग होती है उससे बाहर आता है, इसको ऑस्कुलम बोलते हैं। क्लियर है बिल्कुल, चलो ठीक है। अब हम मैं वॉल की बात करता हूं तो आउटर वॉल क्या होंगे, पिनेकोसाइट्स, और सबसे अंदर की जो लेयर है जहां आपको जो फ्लैजिलेटेड सेल दिख रहे हैं, ये है कोहिनोसाइट्स। आउटर क्या हो गया, पिनेकोसाइट्स, कोहिनोसाइट्स। अच्छा, कोहिनोसाइट को कॉलर सेल भी बोल सकते हो, कोहिनोसाइट्स को कॉलर सेल्स भी बोल सकते हो। अगर एक कॉलर सेल को मैं बाहर निकाल के दिखाऊं तो शायद ज्यादा अच्छे से और समझ पाओ आप, ठीक है। सिंगल कॉलर सेल को निकाल के दिखा रहा हूं, ये कॉलर सेल इस तरीके से होगी, ये कॉलर होगा और इसके अंदर इस तरीके से एक फ्लैजिलम होगा, ठीक है, और अंदर न्यूक्लियस होगा जैसे होता है, वैसे सब सारे सारे साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स होते हैं। तो ये हो गए कोहिनोसाइट्स, कोहिनोसाइट्स। तो इंटरनल पूरा का पूरा ये कोहिनोसाइट से लाइंड होता है, आउटर पिनेकोसाइट से लाइंड होता है, ठीक है। और इसका जो स्केलेटन है, इसके स्केलेटन को बनाने के लिए दो चीजें रिस्पॉन्सिबल होती है, एक तो स्पिक्यूल्स और एक स्पॉन्जिन फाइबर। स्पॉन्जिन फाइबर समझना, तो ये तो हो गया स्पिक्यूल्स और जो अंदर वाला पार्ट हो गया ये हो गया स्पॉन्जिन फाइबर, ठीक है। तो स्पिक्यूल्स और स्पॉन्जिन फाइबर्स का स्केलेटन बनाते हैं। पिनेकोसाइट्स आउटर होते हैं, आउटर, ठीक है, और कॉइनोसाइट इनर होते हैं, इनर कॉइनोसाइट्स अंदर होते हैं, ठीक है, कॉइनोसाइट्स अंदर होते हैं, पिनेकोसाइट्स बाहर होते हैं, ठीक है, और अंदर पूरी कैविटी दिख रही है, इसको स्पॉन्जोसील बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? स्पॉन्जोसील। समझे? समझे या नहीं समझे? ठीक है, चलो समझ गए होगे। और अटैच विद सॉलिड सरफेस, ये दिख ही रहा है आपको, attach with solid surface, solid surface से ही अटैच होते हैं, ठीक है, अटैच विद सॉलिड सरफेस। तो ये समझ में आ रहा होगा, ये स्पॉन्जोसील हो गई बेटा। इस तरीके से वाटर कैनाल सिस्टम डेवलप होता है, जिसकी वजह से वाटर कंटिन्यू सर्क्यूलेट करता है, इसके अंदर कंटिन्यू वाटर का सर्कुलेशन होता है, ठीक है, आप समझ पा रहे हो ना। और इस वाटर सर्कुलेशन के थ्रू ही ये रेस्पिरेशन करते हैं, इसी के थ्रू ये एक्सक्रीशन करते हैं, और इसी सर्कुलेशन के थ्रू ये फर्टिलाइजेशन भी करते हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है इनके अंदर, ठीक है। और यही सर्कुलेशन पार्टिसिपेट करता है, और किसके अंदर, इसके अलावा, ठीक है, फूड गैदरिंग के अंदर, खाने को पकड़ने में भी ये वाटर, ठीक है, कैनाल सिस्टम पार्टिसिपेट करता है। तो ये समझ में आया होगा कि मेनली कौन कौन से सेल होते हैं, किसका किसका प्रेजेंस किस तरीके से होती है, ठीक है। तो आगे बढ़ रहा हूं मैं इसके अंदर, तो अब वही चीज मैं लिख दे रहा हूं, sponge have a water canal system, water canal system NCERT की लाइन, ठीक है। तो यहां पर क्या देखने को मिल रहा है, वाटर ट्रांसपोर्ट या वाटर कैनाल सिस्टम देखने को मिल रहा है, ठीक है। Water enter through minute pore, क्या बोलते हैं इनको, ostia in the body wall into central cavity, क्या बोलते हैं सेंट्रल कैविटी को, स्पॉन्जोसील, ये मेन पॉइंट्स हैं, ठीक है। जहां से ये कहां से आउट होता है, थ्रो किसके आउट थ्रो होता है, आप बोलोगे ऑस्कुलम, ऑस्कुलम के थ्रू बाहर जाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा वाटर कैनाल सिस्टम किसमें हेल्प कर रहा है, ये फूड गैदरिंग में हेल्प कर रहा है, रेस्पिरेशन में हेल्प कर रहा है, ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। एक्सचेंज ऑफ गैसेस में हेल्प कर रहा है, ठीक है, रिमूवल ऑफ वेस्ट में हेल्प कर रहा है। इसके अलावा एक चीज और ध्यान रखना आप, ठीक है, इसमें ऐड कर दे रहा हूं मैं, and internal fertilization, internal fertilization sir कैसे बताता हूं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन कैसे, जैसे मानो एक स्पॉन्ज ये है, ठीक है, अटैच है, ऑस्कुलम है, दूसरी स्पॉन्ज यहां पर है, अटैच है, इसका ऑस्कुलम है, ठीक है। गैमीट बनाने वाले सेल अंदर ही होते हैं, ठीक है। जैसे मेल गैमीट, मेल गैमीट को बाहर रिलीज कर दिया जाता है, ये मेल गैमीट बाहर निकल जाते हैं। अब ये मेल गैमीट दूसरी स्पॉन्ज के पोर की हेल्प से सीधे कहां आते हैं, अंदर आते हैं, और यहां अंदर होते हैं फीमेल गैमीट, अंदर होते हैं फीमेल गैमीट, और इनको आके फर्टिलाइज कर देते हैं, ठीक है। यानी ये वाली स्पॉन्ज भी मेल गैमीट को बाहर निकालेगी, ठीक है, और ये मेल गैमीट, ठीक है, दूसरी स्पॉन्ज को फर्टिलाइज करेंगे। यानी फर्टिलाइजेशन यहां पर इंटरनल हो रहा है, मेल गैमीट कंटिन्यू सर्क्यूलेट करते हैं, और सर्क्यूलेशन में वाटर कैनाल सिस्टम का रोल है। यानी फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो रहा है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन समझना, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन में जो मेनली पार्टिसिपेट कर रहा है वो कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, आप समझ में आ गया होगा। इंटरनल फर्टिलाइजेशन में जो मेनली पार्टिसिपेट कर रहे हैं मेल गैमीट कर रहे हैं। मेल गैमीट इंटरनल फर्टिलाइजेशन में मेनली पार्टिसिपेट करते हैं। समझ में आया नहीं आया? ठीक है। कोइनोसाइट और कॉलर सेल लाइन्ड, समझ में आ गया। कोइनोसाइट या collar cell line the spongocoel, ये स्पॉन्जोसील को लाइन करते हैं, ठीक है। एंड कैनाल्स। डाइजेशन, भाई डाइजेशन तो यहाँ बाहर हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? अगर एंजाइम बाहर रिलीज करेंगे बाहर निकल जाएँगे एंजाइम, एंजाइम बाहर रिलीज करेंगे बाहर निकल जाएँगे वाटर कैनाल सिस्टम के थ्रू। इसलिए मजबूरी है, मजबूरी है कि अगर कोई फूड आता है, कोई भी फूड आता है, समझना मेरी बात, कोई भी फूड अगर आता है तो ये फूड यहाँ से कैप्चर करके इसका फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, सॉरी इसका डाइजेशन इंटरनल होगा, इंटरनल डाइजेशन होगा, फूड का इंटरनल डाइजेशन सेल्स के अंदर इंटरनल डाइजेशन, ठीक है। ये सेल एंजाइम अगर बाहर निकालेंगे तो एंजाइम तो बाहर निकल जाएँगे ना, तो समझ रहे हो, तो इसलिए एक्सटर्नल डाइजेशन पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ डाइजेशन सिर्फ और सिर्फ इंटरनल ही हो सकता है और कोई प्रोबेबिलिटी ही नहीं है, ठीक है। तो डाइजेशन कैसा होगा यहाँ पर? इंटरनल डाइजेशन होगा, ठीक है, मतलब इंटरनल का मतलब इंट्रासेलुलर डाइजेशन होगा, ठीक है। The body is supported by skeleton, तो स्केलेटन किससे मिलकर बनता है? स्केलेटन मैंने बताया था स्पिक्यूल्स और स्पॉन्जिन फाइबर के मिलने से बनता है। अब बताओ क्या चीज बची इसके अंदर? स्पॉन्ज से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मैंने डायग्राम में ही डाल दी है, बस ये डायग्राम है, सब कुछ है इसके अंदर, ठीक है। किसका कहां पोजीशन है, कैसे अटैच होता है, वाटर का फ्लो कैसे होता है, कैनाल सिस्टम के अंदर क्या क्या आता है और कैनाल सिस्टम का मेन पर्पस क्या है, food gathering, respiration, exchange of gases, removal of waste and internal fertilization. Last में हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन की। तो स्पॉन्जेस में रिप्रोडक्शन कैसा होता है, ठीक है। तो आप में जब भी हम सेक्सुअलिटी की बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन आपको याद रखना है, सेक्सुअल है या एसेक्सुअल है या बोथ है, ठीक है। तो यहाँ तो अभी बोथ ही होगा, पर ध्यान रखना जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ ना, तो अभी स्टार्टिंग में सेक्सुअल डोमिनेंट था, बट आगे जाओगे ना तो सेक्सुअल डोमिनेंट हो जाएगा, यानी कॉर्डेटा के अंदर। तो ऐसे ही इवोल्यूशन हुआ है। कॉर्डेटा में सेक्सुअल डोमिनेंट क्यों है? क्योंकि सेक्सुअल की वजह से भिन्नताएँ आती हैं, वेरिएशन आते हैं, एसेक्सुअल की वजह से वेरिएशन नहीं आते। और नेचर में उसी पॉपुलेशन की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी जिसमें वेरिएशन होंगे, अगर वेरिएशन नहीं है तो उसकी स्टेबिलिटी नहीं है। समझ पा रहे हो मेरी बात? इसलिए वेरिएशन बहुत जरूरी होते हैं और वेरिएशन के लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जरूरी होता है, ठीक है। बट स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जो एनिमल है सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ एसेक्सुअल डोमिनेंट है, धीरे धीरे इवोल्यूशन हुआ और आगे हम सेक्सुअल की तरफ जाएँगे, ठीक है। चलो, तो अभी तो यहाँ सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों ही मिलेगा, ठीक है। सेक्स आर नॉट सेपरेटेड, ठीक है, हर्माफ्रोडाइट बोलते हैं ऐसे एनिमल को, समझाता हूं अभी मैं। कुछ टर्म्स हैं, जैसे बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर हर्माफ्रोडाइट, मोनोएसियस, ठीक है, समझना, और यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, डायोसियस, सर इनमें कंफ्यूजन होता है। अब जिंदगी में कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। देखो एक तो आपको याद रखना H M B, H M B कभी नहीं भूलोगे। एक याद रखना Delhi university, D U, D U Delhi university. दो चीजें आपको याद रखनी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी डी यू, एक एच एम बी, दो चीजें याद रखनी है आपको, ठीक है। अगर हम एच एम बी की बात करते हैं, एच एम बी क्या बताता है? एच मतलब होता है हर्माफ्रोडाइट, एच मतलब होता है हर्माफ्रोडाइट, समझना। एम मतलब होता है मोनोएसियस, बी मतलब होता है बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल। तो हर्माफ्रोडाइट, मोनोएसियस, बाइसेक्सुअल। डी मतलब होता है डायोसियस और यू मतलब होता है यूनिसेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल, समझ रहे हो ना मेरी बात? अच्छा, यूनिसेक्सुअल और डायोसियस का मतलब क्या है? डायोसियस, डायो का मतलब मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगा, मतलब होता है इसका सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म। इसको क्या बोलते हैं? Sexual dimorphism, sexual dimorphism. Sexual dimorphism का मतलब है मेल अलग होगा और फीमेल अलग होगा, इसको सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म बोलेंगे। समझ रहे हो ना मेरी बात? मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगा, इसको सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म बोलेंगे। पहली बात समझना, ठीक है, ठीक है। एच मतलब हर्माफ्रोडाइट, एम मतलब मोनोसियस, बी मतलब बाइसेक्सुअल, यानी एक ही के अंदर दोनों सेक्स हैं, ठीक है, समझ रहे हो। मोनो, मोनोएसियस यानी एक ही दोनों सेक्स को धारण करता है, समझ रहे हो। बाई, बाई मतलब दो सेक्स एक के अंदर ही हैं, ठीक है। हर्माफ्रोडाइट, हर्मा यानी दोनों चीजें एक ही के अंदर बनेंगी, दोनों टाइप के गैमीट एक ही के अंदर बनते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म का मतलब समझ में आ गया, मेल अलग होगा और फीमेल अलग होगी। जबकि इसका मतलब क्या होगा? एक ही ऑर्गेनिज्म में मेल भी होगा और फीमेल, अरे एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर मेल भी होगा और फीमेल भी होगा, मेल और फीमेल एक ही ऑर्गेनिज्म में होते हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट भी बोल सकते हो, मोनोएसियस भी बोल सकते हो और बाइसेक्सुअल भी बोल सकते हो। अब बताओ यहां तक किसी को कोई डाउट?
किसी को कोई डाउट शाउट? ये टर्म ध्यान रखना, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, काम हर जगह काम में आएंगे, ठीक है। चलो, तो यहां कंडीशन क्या मिलती है भाई, स्टार्टिंग के एनिमल है, हर्माफ्रोडाइट है, यानी मेल और फीमेल गैमीट बनाने वाले सेल एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं, ठीक है। Egg and sperm are produced by the same individual. Sponge reproduce asexually, हाँ पर यहां पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है बाय फ्रेगमेंटेशन, और सेक्सुअली भी करते हैं, यानी गैमीट भी बनते हैं। तो इसको मैं अलग से समझा देता हूं आपको, अलग से समझा देते हैं इसको। अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात करूं, अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात करूं, ठीक है, तो समझना रिप्रोडक्शन की बात चल रही है, तो यहां पर सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों टाइप का रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा स्पॉन्जेस में। सेक्सुअल भी है और एसेक्सुअल भी है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल बोथ टाइप का रिप्रोडक्शन है यहाँ पर, सेक्सुअल और एसेक्सुअल बोथ टाइप का रिप्रोडक्शन है यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करता हूं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करता हूं तो, तो फर्टिलाइजेशन समझ ही रहे हो, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, ये ध्यान रखना है आपको पहला। दूसरा ध्यान रखना है इसके अलावा, ठीक है, इंटरनल होगा, क्रॉस होगा। इसके अलावा और क्या ध्यान रखना है आपको, ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, क्रॉस होगा, बस, ठीक है। अच्छा, डेवलपमेंट कैसा होगा? डेवलपमेंट, डेवलपमेंट समझ, समझते हो, एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है? डायरेक्ट का मतलब होता है बिना किसी लार्वा के डायरेक्ट एडल्ट बन रहा है। अगर इसकी लाइफ में लार्वल स्टेज आ रही है, मतलब डायरेक्ट नहीं हो रहा, लार्वा के थ्रू हो रहा है, मतलब इसको बोलेंगे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, लार्वा प्रेजेंट होगा, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट मतलब लार्वा प्रेजेंट होगा, लार्वा प्रेजेंट होगा। अगर लार्वा प्रेजेंट है तो इनडायरेक्ट, और लार्वा नहीं है तो डायरेक्ट डेवलपमेंट, सिंपल सी बात, ठीक है। तो सेक्सुअल समझ में आ गया, ये टर्म सब जगह आएंगे। पहला phylum है, इन्हीं टर्मिनोलॉजी को मैं हर phylum में यूज करूंगा। जहां सेक्सुअलिटी की बात आएगी तो पूछूंगा सेक्सुअल है, सेक्सुअल है, दोनों है, ठीक है। सेक्सुअल है तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा या एक्सटर्नल होगा, ठीक है। सेक्सुअल है, ठीक है, तो लार्वा बनेगा या नहीं बनेगा, बनेगा तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हो रहा है, वो लार्वा नहीं बन रहा तो डायरेक्ट डेवलपमेंट हो रहा है, सिंपल सी बात, ये ध्यान रखनी है आपको। हाँ, एसेक्सुअल की बात करते हैं तो एसेक्सुअल यहां दो तरीके से देखने को मिल रहा है। यहां पर आपको एसेक्सुअल में बडिंग भी देखने को मिलती है और फ्रेगमेंटेशन भी देखने को मिलता है। फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन भी देखने को मिलता है और बडिंग भी देखने को मिलती है, बडिंग भी देखने को मिलती है। बडिंग और फ्रेगमेंटेशन दोनों चीज देखने को मिल रही है, ठीक है। अब बडिंग, फ्रेगमेंटेशन तो पता ही है आपको। अब बडिंग की बात करते हैं तो बडिंग यहां दो टाइप की होती है, ठीक है। एक एक्सटर्नल बडिंग तो आप जानते ही हो, एक्सटर्नल बडिंग तो आप जानते ही हो, एक्सटर्नल बडिंग, बट यहां पर इंटरनल बड भी होती है। समझना ये क्या है, समझाता हूं। इंटरनल बडिंग भी होती है, इंटरनल बडिंग भी यहां पर होती है। अब इंटरनल बड क्या होती है, समझो मेरी बात, इंटरनल बड क्या होती है, ये इस तरीके से बनती है, इसको जेम्यूल बोलते हैं, जिनमें स्पीक्यूल्स निकले हुए हैं इस तरीके से, स्पॉन्जिन फाइबर्स भी होते हैं इसके अंदर, ये कुछ सेल्स होते हैं, ठीक है, ये इसको बोलते हैं जेम्यूल। कहां प्रेजेंट होता है? Present in fresh water sponge. समझ गए ना मेरी बात? तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो ध्यान रखने हैं आपको, ठीक है। अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात कर रहा हूं, एसेक्सुअल भी है, सेक्सुअल भी है, ठीक है। सेक्सुअल के अंदर बात करते हैं internal, cross, development, indirect. Asexual की बात करते हैं, फ्रेगमेंटेशन है पर बडिंग भी है। बडिंग में एक्सटर्नल बडिंग तो आप जानते हो, एक्सटर्नल बडिंग समझते हो ना, जैसे ये स्पॉन्ज है, ये एक बड निकल गई इसकी, ये एक्सटर्नल बड हो गई, ठीक है। पर इंटरनल बडिंग का मतलब एक खास टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ये एक खास टाइप का स्ट्रक्चर है जो अनफेवरेबल कंडीशन में बनता है, और जब फेवरेबल कंडीशन आती है, समझ रहे हो, फेवरेबल कंडीशन आती है तो इसी खास टाइप के स्ट्रक्चर जेम्यूल से डिफरेंट टाइप के स्पॉन्जेस का फॉर्मेशन हो जाता है, इसको जेम्यूल बोलते हैं, ठीक है। तो ये वाली बात भी क्लियर है, यानी fertilization is internal, बताई दिया मैंने, फर्टिलाइजेशन कहां होगा? इंटरनल होगा, ठीक है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा। डेवलपमेंट अभी बता दिया मैंने, इनडायरेक्ट होगा क्योंकि लार्वा यहां पर प्रेजेंट होता है, लार्वल स्टेज यहां पर प्रेजेंट होती है, समझ रहे हो, जो एडल्ट से डिफरेंट होता है। बस ये कंप्लीट हो जाता है आपका phylum porifera, ठीक है। फिर से बता रहा हूं, ठीक है, रिवीजन क्विकली। भाई सबसे पहले याद रखना है पॉरीफेरेंस कहां मिलते हैं, इनका हैबिटेट क्या है। आप बोलोगे mostly marine but some present in fresh water like Spongilla, number one, ठीक है। भाई किस टाइप के होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, फ्री स्विमिंग होते हैं या सिसाइल होते हैं? सिसाइल होते हैं, attach with solid surface, clear है बिल्कुल। पॉरीफेरेंस की खास बात क्या है, इनकी बॉडी पर पोर्स होते हैं, पोर बेयरर एनिमल है, पोर को धारण करते हैं, पोर बेयरर एनिमल है पॉरीफेरेंस, ये इनकी खास बात है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। सिमेट्री कैसी होती है इनकी, सिमेट्री बताओ तो आप बोलोगे सर ये तो मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं but some show radial symmetry. Asymmetry का एग्जांपल स्पॉन्जेला आप बोलोगे, रेडियल सिमेट्री का एग्जांपल पूछते नहीं है, लिखने में पूछ सकते हैं, ठीक है, वैसे क्वेश्चन अभी आते नहीं है तो आप, ठीक है, साइकॉन बोल सकते हो। इनमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा, आप बोलोगे sir cellular level of organisation है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, यानी यहां कुछ सेल मिलकर के एग्रीगेट हुए, एग्रीगेट होकर के अपनों ने अपना काम डिवाइड कर लिया और इसको बोलते हैं सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन है यहां पर, ठीक है। सिमेट्री समझ में आ गई आपको, ठीक है। क्या यहां पर कोई टाइप का सिस्टम होता है? अभी सिस्टम नहीं डेवलप हुआ, cellular level of organisation, but digestion होता है। डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर होगा या इंट्रा सेलुलर होगा? भाई एक्स्ट्रा तो पॉसिबल ही नहीं है, यहां पर इंट्रा सेलुलर डाइजेशन होगा, डाइजेशन सेल के अंदर होगा इंट्रा सेलुलर डाइजेशन। खास बात क्या है इनकी? इनकी खास बात है क्योंकि इनके पास एक कैनाल सिस्टम डेवलप होता है, इसको वाटर कैनाल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है, जिसमें छोटे छोटे ऑस्टिया के थ्रू वाटर एंटर करता है, ऑस्टियोसाइट बनाते हैं ऑस्टिया, ठीक है, ऑस्टिया मैं लिख देता हूं, ये ऑस्टियोसाइट्स हैं, और ये जो होल दिख रहा है आपको, होल दिख रहा है, इसको ऑस्टिया बोलते हैं। ये जो होल दिख रहा है, पानी एंटर कर रहा है, इसको ऑस्टिया बोलते हैं, ऑस्टिया। ऑस्टिया होल है जहां से वाटर एंटर कर रहा है, और इस होल को बनाने वाले सेल ऑस्टियोसाइट्स होते हैं, ऑस्टियोसाइट्स, ठीक है। ऑस्टियोसाइट्स ऑस्टिया बनाते हैं, ऑस्टिया से वाटर एंटर कर रहा है, स्पॉन्जोसील ऑस्कुलम से बाहर, क्लियर है बिल्कुल। ये खास बात है। इसका मेन पर्पस क्या है? फूड क्योंकि सिसाइल होते हैं, अटैच विद सॉलिड सरफेस, तो फूड गैदरिंग करनी है, रेस्पिरेशन करना है, एक्सक्रीशन करना है, रिप्रोडक्शन करना है, कुछ भी करना है, तो बेचारा कैनाल सिस्टम ही मूव कर रहा है। और इसको कराने के लिए कोहिनोसाइट, कॉलर सेल्स होते हैं जो इंटरनल स्पॉन्जोसील में लाइंड होते हैं, बाहर पेनाइकोसाइट्स होते हैं, ठीक है। अभी यहां पर जर्म लेयर डेवलप नहीं हुए, डिप्लोब्लास्टिक नहीं बोलोगे, वो तो कहां से बोलोगे? सिलेंट्रेटा से, याद आया।
इनका स्केलेटन होता है, स्पिक्यूल्स, स्पॉन्जिन फाइबर इनके स्केलेटन बनाने में यूज होते हैं, ठीक है। चलो ये वाली बात तो क्लियर है, मुझे नहीं लगता कोई डाउट होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया। और रिप्रोडक्शन मैंने बता ही दिया, ठीक है। एग्जाम्पल आपके वही गिने चुने तीन ही एग्जाम्पल हैं, ठीक है। स्काइफा याद रखना है आपको साइकॉन के अंदर, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज में क्या याद रखना है, स्पॉन्जेला याद रखना है, और Euspongia bath sponge, bath sponge, इनके अल्टरनेटिव नेम जरूर याद रखना, इन पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। स्काइफा, ठीक है, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज और बाथ स्पॉन्ज, ठीक है। अब एंटर करते हैं हम नेक्स्ट phylum के अंदर, phylum coelenterata. अच्छा नाइडेरिया, पहले नाइडेरिया आ गया, एक मिनट रुकना। phylum coelenterata, ठीक है, आ जाओ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं phylum coelenterata, समझना मेरी बात, ठीक है। तो हम सीलेंट्रेटा की बात कर रहे हैं तो समझो मेरी बात। देखो तुम्हें दो भाइयों की कहानी सुनानी पड़ेगी तभी समझ में आएगी। देखो दो भाई थे, ठीक है, एक ही परिवार में रहते थे, ठीक है, बट कुछ कारण ऐसे थे जिसकी वजह से उस परिवार में दरार पड़ गई और दोनों भाई अब जो एक ही परिवार के मेंबर थे, एक ही घर में रहते थे, उनको अलग अलग घरों में शिफ्ट कर दिया गया, ठीक है। तो समझना, तो एक्चुअल में पहले एक ही phylum हुआ करता था सीलेंट्रेटा, ऐसे एनिमल जिनके पास गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी सीलेंट्रॉन थी, उनको हम सीलेंट्रेटा बोलते हैं, ठीक है। बट बाद में हमने देखा कि कुछ मेंबर ऐसे थे जिनके पास निडोब्लास्ट था, समझना, जिनके पास एक खास स्ट्रक्चर था निडोब्लास्ट, जिनके पास खास स्ट्रक्चर निडोब्लास्ट है उनको उठा के रख दिया हमने, उनको नाम बोला हमने नाइडेरियंस हैं, क्योंकि इनके पास निडोब्लास्ट है। और जिनके पास निडोब्लास्ट नहीं था, एक्सक्लूसिवली मरीन थे, समुद्री जल में रहते थे, बायोल्यूमिनेसेंस हो करते थे, उनको उठा करके हमने एक अलग घर में रख दिया और नाम रख दिया टीनोफोरा, ठीक है। टीनोफोरा और नाइडेरियन पहले एक ही परिवार के मेंबर थे, पर कुछ करेक्टर की वजह से, तो मोस्टली तो फीचर्स दोनों के लगभग एक जैसे हैं, जो एक जैसे फीचर्स हैं उन पर क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन कहां से आएगा? जो स्पेसिफिक फीचर है नाइडेरियंस के या स्पेसिफिक फीचर है टीनोफोर्स के, तो फोकस करोगे स्पेसिफिक फीचर पर, कॉमन फीचर पर फोकस नहीं करोगे, ठीक है। जैसे नाइडेरियंस कहां रहते हैं, अगर मैं नाइडेरियंस की बात करूं, एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव मतलब एक्सक्लूसिवली मरीन नहीं बोलोगे, mostly marine but some present in fresh water like hydra. जबकि अगर मैं टीनोफोर्स की बात करता हूं, एक्सक्लूसिवली मरीन यानी ओनली और ओनली समुद्री जल में मिलते हैं, इधर उधर नहीं मिलते, ठीक है। अगर मैं बात करूं दोनों की तो कुछ ही मेंबर सेसाइल होते हैं, मोस्टली फ्री लिविंग होते हैं, ठीक है।
और अगर मैं टीनोफोर्स की बात करता हूं तो टोटली फ्री लिविंग होते हैं जो समुद्री सतह पर फ्लो करते हैं, फ्लोट करते हैं, ठीक है, समुद्री सतह पर, ठीक है। अगर हम बात करते हैं लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो दोनों के अंदर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, दोनों ही डिप्लोब्लास्टिक है, दोनों में ही सिमेट्री रेडियल देखने को मिलती है, समझना। दोनों के अंदर दो टाइप का डाइजेशन होता है, पहले एक्स्ट्रा सेलुलर फिर इंट्रासेलुलर। दोनों की गट में सिर्फ एक ओपनिंग होती है जो माउथ और एनस की तरह काम करती है, समझ रहे हो ना मेरी बात, दोनों के अंदर। पर हां, अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात करता हूं तो यहां पर सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों मिल जाएगा, बट टीनोफोर्स के अंदर ओनली और ओनली सेक्सुअल देखने को मिलेगा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वहां देखने को नहीं मिलता। समझ में आ गया? ये स्पेसिफिक फीचर है सर, ये कॉमन फीचर्स हैं। और स्पेसिफिक यहां निडोब्लास्ट से रिलेटेड बताऊंगा, वहां मैं bioluminescence, exclusively marine, only sexual reproduction, ये वाली बातें बताऊंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सीलेंट्रेटा, सीलेंट्रेटा जिनके पास coelenteron, coelenteron gastrovascular cavity present होती है, जहां पर गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी प्रेजेंट है, गैस्ट्रोवैस्कुलर समझे, डायग्राम बना के भी दिखाऊंगा, वो सब सीलेंट्रेट हैं। नाइडेरियंस साथ में जिनके पास निडोब्लास्ट प्रेजेंट है वो नाइडेरियंस हैं, ठीक है। जिनके पास निडोब्लास्ट प्रेजेंट है, निडोब्लास्ट प्रेजेंट है, वो सारे के सारे नाइडेरियंस हैं, ठीक है। तो पहले मैं सिलेंट्रेट में नाइडेरियंस की बात करूंगा, फिर टीनोफोर्स की बात करूंगा, ठीक है। अगर आप निडोब्लास्ट की बात करते हो तो इसमें खास टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ये वाला, इसको बोलते हैं निडोसिस्ट, निडोसिस्ट बोलेंगे, ठीक है, सिस्ट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। इसमें क्या होता है, पॉइजन, पॉइजन होता है इसमें, ठीक है। इसमें क्या होगा, पॉइजन, और थ्रेड की हेल्प से पॉइजन बाहर निकलता है, जिसकी वजह से ये ऑफेंस एंड डिफेंस में भी इसको यूज कर लेता है, कैप्चर को प्रे करने में भी यूज कर लेता है, समझ रहे हो ना। और कई जगह लंगर डालने में, किसी को पकड़ने में, फंदा डालने में भी इसको यूज करता है, ठीक है। तो खास स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो दे आर एक्वेटिक, एक्वेटिक तो है ही भाई, एक्वेटिक तो है ही, मोस्टली मैरीन, हाँ भाई मोस्टली मरीन भी होते हैं, but some present in fresh water. Fresh water में कौन मिलेगा जरा बताओ, Some present in fresh water. Fresh water में कौन मिलेगा? जैसे हाइड्रा, जैसे हाइड्रा, ठीक है। हाँ, सिसाइल भी होते हैं, सिसाइल भी होते हैं, ठीक है, बट फ्री स्विमिंग भी होते हैं, फ्री स्विमिंग भी होते हैं। हाँ, रेडियल सिमेट्री शो करते हैं, रेडियल सिमेट्री, ठीक है, बता चुका हूं। और नाइडेरिया, नाइडेरिया नाम किसकी वजह से पड़ा? ठीक है, निडोब्लास्ट की वजह से पड़ा, ठीक है। और इसके पास निडोसिस्ट भी बोल सकते हो, which contain a stinging capsule, जिसको नेमेटोसिस्ट बोलते हैं, ठीक है। नेमेटो, मैंने निडोसिस्ट बोल दिया, निडोसिस्ट इसी को बोलते हैं, ठीक है। इस कैप्सूल को आप, मैं लिख देता हूं, इसको निडोसिस्ट भी बोल सकते हो, या या दोनों ही दे रखे हैं, निडोसिस्ट भी दे रखा है। इस जो कैप्सूल है इसको, इसको आप बोल सकते हो नेमेटोब्लास्ट, नेमेटोब्लास्ट, जिसके अंदर पॉइजन होता है, ठीक है। प्रेजेंट ऑन, अच्छा इसके ऊपर क्या लगे होते हैं? टेंटिकल्स होते हैं। और एंड बॉडी, कहां पर टेंटिकल्स एब्सेंट होते हैं? मैं लिख देता हूं absent on basal disc, basal disc. समझाता हूं इस चीज को, कोई है खाली नहीं है। देखो जैसे मान लो ये हाइड्रा है, इससे आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। इसका माउथ है मान लो, ठीक है, इस तरीके से ये टेंटिकल्स हो गए। अब क्वेश्चन क्या क्या आएंगे, ये तो माउथ हो गया, माउथ एंड एनस, क्योंकि यहां से फूड एंटर भी करता है और यहां से फूड एग्जिट भी होता है, दोनों की तरह काम करता है, ठीक है। और माउथ के नीचे ये क्या दिख रहा है आपको? हाइपोस्टोम। क्वेश्चन आता है हाइपोस्टोम, एनसीईआरटी में दे रखा है हाइपो। अच्छा, स्टोमा माने क्या होता है? माउथ। हाइपो मतलब होता है नीचे, माउथ के नीचे वाला पार्ट हाइपोस्टोम है, ठीक है, हाइपोस्टोम। ये क्या दिख रहे हैं आपको? टेंटिकल्स, टेंटिकल से, ठीक है, समझ रहे हो। ये बॉडी है, ये बेसल डिस्क है, नीचे वाली बेसल डिस्क। अगर मैं आपसे कहूं कि sensory part, sensory part cnidoblast कहां कहां होते हैं, ये टेंटिकल्स पर लगे होते हैं, ये बॉडी पर भी लगे होते हैं, पर बेसल डिस्क पर ये नहीं होते, बेसल डिस्क पर ये नहीं होते, ठीक है, ध्यान रखना है आपको ये वाली बात। निडोब्लास्ट यहां पर एब्सेंट होते हैं, ठीक है, टेंटिकल्स और बॉडी के ऊपर निडोब्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हाइपो मतलब नीचे, अच्छा हा, हायो कर दिया मैंने, ओके, हाइपो पूरा लिखो, हाइपोस्टोम, हाइपोस्टोम, हाइपो मतलब नीचे, स्टोमा मतलब माउथ, स्टोमा मतलब माउथ, हाइपो मतलब नीचे, ठीक है। तो माउथ के नीचे वाला पार्ट होता है, इसको हाइपोस्टोम बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लेयर होती है, ठीक है। आप हाइड्रा को यहीं से कट कर दो, जितने कट करोगे ना उतने ही हाइड्रा और बन जाएंगे, पर हाइपोस्टोम का पार्ट होना चाहिए। ये हाइड्रा का डायग्राम हो गया, हाइड्रा, ठीक है, समझ गए ना। चलो वापस आ रहा हूं। तो एब्सेंट कहां होता है? नेमेटोसिस्ट बेसल डिस्क में एब्सेंट होता है। निडोब्लास्ट आर यूज्ड फॉर, ये क्वेश्चन आता है वेरी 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 इंपॉर्टेंट। कहां यूज होता है ये, कहां का यूज होगा? एंकरेज, पकड़ने में यूज होगा, डिफेंस में यूज होगा, फूड को कैप्चर करने में, कैप्चर प्रे, प्रे को कैप्चर करने में यूज होगा। एंकर, भाई एंकर का मतलब होता है लंगर डालने में, धागा है, लंगर डालने में यूज होगा, ठीक है। डिफेंस में, बचाव में यूज होगा, क्योंकि पॉइजन होता है इसके अंदर, ठीक है। साथ में कैप्चर ऑफ प्रे, प्रे को पकड़ने में भी यूज करते हैं इसको, ठीक है। इन सब के अंदर इसका यूज होता है, ठीक है, निडोब्लास्ट का। तो ये खास स्ट्रक्चर है निडोब्लास्ट, जिनके पास है वो नाइडेरियंस है, जिनके पास नहीं है वो नाइडेरियंस नहीं है। समझे बेटा, ये सब में समझ आ गया होगा। नाइडेरियंस एग्जिबिट टिश्यू लेवल, ये तो बता चुका हूं, tissue level of organisation cnidarians में भी और टीनोफोर्स में भी, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक होते हैं दोनों ही, ठीक है। They have central gastrovascular cavity होती है, ठीक है, दोनों के अंदर होती है, सिंगल ओपनिंग दोनों के अंदर होती है, विच एक्ट एज माउथ, ठीक है, और एनस। और माउथ कस पे लगा होता है? माउथ हाइपोस्टोम पे लगा होता है, माउथ के नीचे वाला पार्ट हाइपोस्टोम, हाइपो माने नीचे, स्टोमा मतलब माउथ। डाइजेशन दोनों टाइप का हो रहा है, पहले एक्स्ट्रा सेलुलर हो रहा है, फिर इंट्रासेलुलर। एक्स्ट्रा इंट्रा दोनों के अंदर होता है, नाइडेरियंस के अंदर भी होता है, टीनोफोर्स के अंदर भी होता है, ठीक है। सम ऑफ नाइडेरियंस, जैसे कोरल, कोरल, अगर मैं कोरल की बात करूं ना तो यहां पर स्केलेटन सिस्टम किससे मिलकर बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट।
एकदम हार्ड शेल जैसा, स्टोन जैसा, कैल्शियम कार्बोनेट का इनका एक स्केलेटन होता है, एक्सोस्केलेटन, ठीक है। तभी तो कोरल देखे होंगे, कोरल जहां पर होते हैं वहां एकदम एकदम पूरा एक आइलैंड बना लेते हैं कोरल का। कोरल रीफ सुना हो आपने कभी, हिंद महासागर में उधर गए हो, ठीक है, या कई कंट्री है जहां पर रीफ देखने को मिलते हैं, यानी इनके झुंड, मतलब पूरा आइलैंड ही बना लेते हैं एक तरीके से कोरल, ठीक है, समझ रहे हो। तो कोरल रीफ, तो ध्यान रखना है इसका जो कोरल के अंदर मैं बात करूं तो यहां पर एक्सोस्केलेटन होता है, किससे मिलकर बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, एक्सोस्केलेटन। तो exoskeleton form by calcium carbonate corals के केस में, ठीक है। अब लास्ट में हम बात करेंगे रिप्रोडक्शन की। अच्छा यहाँ आ गया खाली वाले पेज। अच्छा, रिप्रोडक्शन से पहले मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, ठीक है। नाइडेरियंस के पास दो फॉर्म होती है। Cnidarians exhibit two basic form, exhibit two basic form, क्या बोलते हैं इनको, पॉलिप एंड मेड्यूसा, ठीक है। तो इसको जरा पॉलिप और मेड्यूसा को मैं एक्सप्लेन करूंगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, ठीक है। Cnidarians show dimorphic condition, dimorphic condition. Dimorphic समझते हो? डाइमॉर्फिक का मतलब होता है इसकी दो फॉर्म्स होती हैं, डाइमॉर्फिक, एक होती है पॉलिप और एक होती है मेड्यूसा। अभी लाइन पर बढ़ाई मैंने एनसीईआरटी की। एक तो कंडीशन होती है पॉलिप और एक होती है मेड्यूसा, समझना। एक होती है पॉलिप और एक होती है मेड्यूसा, पॉलिप और मेड्यूसा। अब क्या अंतर होता है पॉलिप और मेड्यूसा के अंदर, समझो। पॉलिप और मेड्यूसा में अंतर क्या होता है, अब देखो। पॉलिप, तीन पॉइंट याद रखना पॉलिप और मेड्यूसा के। अगर मैं पॉलिप की बात करूं, पॉलिप सिलिंड्रिकल होता है, ठीक है, पॉलिप सिसाइल होता है, अटैच विद सॉलिड सरफेस, ठीक है, सिलिंड्रिकल होता है, सिसाइल होता है, ठीक है। जबकि अगर मैं मेडुसा की बात करता हूं तो मेडुसा अम्ब्रेला लाइक होता है, समझना। ये सिसाइल होता है तो फ्री स्विमिंग होता है, फ्री स्विमिंग, अगर मैं पॉलिप की बात करता हूं तो पॉलिप जो होता है एसेक्सुअल, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ध्यान रखना। जबकि medusa always sexual, sexual reproduction करता है। समझना ये डिफरेंस है, समझ रहे हो। तो यहां कुछ मेंबर्स होते हैं, ठीक है, वो पॉलिप कंडीशन शो करते हैं, कुछ मेंबर्स होते हैं वो मेड्यूसा शो करते हैं। जरा आपसे एग्जांपल पूछे तो जरा बताओ, पॉलिप के एग्जांपल बताओ, ठीक है। पॉलिप में हाइड्रा याद रख लेना, हाइड्रा, गॉर्गोनिया याद रख लेना, एडम्सिया याद रख लेना, एडम्सिया। अगर मेड्यूसा का एग्जांपल पूछेगा तो आप सब जानते हो, सबने डिस्कवरी पे देखा है, ऑरीलिया, ऑरीलिया, ठीक है, ऑरीलिया एनसीईआरटी ने भी दे रखा है, ठीक है। समझना, सिलिंड्रिकल होता है, हाइड्रा में देखने को मिलेगी, Adamsia etcetera. Whereas the latter is umbrella shape, umbrella shape, free swimming like Aurelia, जिसको जेली फिश भी बोलते हैं, ऑरीलिया जिसको हम जेली फिश भी बोलते हैं। अच्छा, ऑरीलिया जिसको आप जेली फिश भी बोल सकते हो। डिस्कवरी पे देखा होगा आपने, इस तरीके से होती है ना, इस तरीके से, याद आया, कुछ कुछ ऐसे दिखाते हैं, ठीक है, स्विमिंग करती हुई जेली फिश, ठीक है, अम्ब्रेला जैसी होती है, ठीक है। जबकि देखो हाइड्रा देखा होगा, हाइड्रा कैसा होता है, ठीक है, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होता है हाइड्रा का, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, सारे नहीं पर मोस्टली, ठीक है, सेसाइल होते हैं जो चिपक भी जाता है और फ्लोटिंग भी कर लेता है, पर ये फ्री स्विमिंग ही होते हैं, इसके पास सिर्फ और सिर्फ फ्लोट करने के अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। फ्लोटिंग बबल बनाता है और फ्लोट करती रहती है इस तरीके से, ठीक है। बहुत सारे ऐसे भी होते हैं, बहुत सारे ये मूवमेंट भी करते हैं इस तरीके से, ठीक है। ऑरीलिया जेलीफिश, ये फ्लोटिंग फ्री स्विमिंग, तो ये डिफरेंस याद रखने हैं। बट कुछ मेंबर ऐसे भी होते हैं, कुछ मेंबर ऐसे भी होते हैं जिनमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों ही फॉर्म मिलती है उनकी लाइफ के अंदर, ठीक है। जैसे इसको भी एक बार देख लेते हैं, some members of this phylum, some members of this phylum Show both, both form polyp and medusa, and medusa, polyp and medusa दोनों ही फॉर्म मिल रही हैं, पॉलिप भी मिल रही है, मेडुसा भी मिल रही है इन देयर लाइफ साइकिल, ठीक है, इन देयर लाइफ साइकिल। इसकी लाइफ साइकिल में दोनों ही फॉर्म मिल रही है अल्टरनेटिवली, अल्टरनेटिवली, समझना मेरी बात, ठीक है। इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं हम क्या, इसी के लिए हम टर्म यूज करते हैं alternation of generation, alternation of generation, alternation of generation, या एक नाम और जानते हैं इसको metagenesis, metagenesis, very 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 important, alternation of generation या मेटाजेनेसिस, समझना मेरी बात, कंफ्यूज मत होना मेटास्टेसिस, मेटामॉर्फोसिस इनसे। मेटामॉर्फोसिस कायांतरण को बोलते हैं, ठीक है, और मेटामेरिज्म सेगमेंटेशन को बोलते हैं, और मेटास्टेसिस कैंसर का फैल जाना मेटास्टेसिस। यहां क्या है, मेटाजेनेसिस, जेनेसिस का मतलब होता है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जनरेशन में अल्टरनेशन, ठीक है। तो ये कंडीशन कहां देखने को मिलती है, दो एग्जांपल ध्यान रखने हैं आपको यहां पर, एक तो Obelia and Physalia, Obelia and Physalia, इन दोनों के अंदर आपको अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिल जाती है, जिसको मेटाजेनेसिस बोलते हैं। समझ गए ना मेरी बात। तो मैं हमेशा एक ओबेलिया की साइकिल लिखा देता हूं तो बच्चों को याद रहता है कि एक्चुअल में होता क्या है ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है। इतने में आ जाती है लाइफ साइकिल ऑफ ओबेलिया, हम जगह भी यूटिलाइज कर लेते हैं, ठीक है। Life cycle of Obelia, life cycle of Obelia, life cycle of Obelia, Obelia की लाइफ साइकिल अब देख लो भाई, ओबेलिया की लाइफ साइकिल क्या है, लाइफ साइकिल ऑफ ओबेलिया, अब देख लो एक मिनट, समझ में आ जाएगी आपको।
मान लो ये ओबेलिया है, ऐसे ऐसे ऐसे, ये इसकी एक्सटर्नल बड निकल रही है, ये बडिंग हो रही है इसके अंदर, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो मिलता ही है, बताया मैंने अभी, ठीक है। Attach with solid surface, attach है, ठीक है। एसेक्सुअली सिलिंड्रिकल है, सिलिंड्रिकल है, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहा है, बडिंग प्रेजेंट है, यहां पर बडिंग प्रेजेंट है, सिसाइल है, अटैच विद सॉलिड सरफेस, तीनों पॉइंट मिल रहे हैं, और सिसाइल भी है, अटैच विद सॉलिड सरफेस, ठीक है। समझना ये स्टेज क्या कहेंगे इसको, इसको बोलेंगे पॉलिप, पॉलिप। तो पॉलिप देखने को मिल रहा है। अब पॉलिप क्या कर रहा है, इंटरनल बड भी बना रहा है, पॉलिप बना रहा है इंटरनल बड, ये बन रही है इसमें इंटरनल बड, ये इंटरनल बड बन रही है, इंटरनल बड बन रही है, इंटरनल बड बन रही है एसेक्सुअली, इंटरनल बड बन रही है एसेक्सुअली। अब ये इंटरनल बड एसेक्सुअली बनती है और यहां से बाहर आई, ये बाहर आई, ठीक है। ये जो इंटरनल बड बाहर आई ना, ये कुछ ऐसा हो सकती है umbrella like, umbrella like, umbrella like, ठीक है। ये इसको ऐसे दिखा देते हैं, एनसीईआरटी में दे रखा है, ऐसे दिखा दो एनसीईआरटी के हिसाब से, ठीक है। अम्ब्रेला लाइक, ठीक है, अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है। इसमें एक मेल होगा तो एक फीमेल होगा, समझना, मतलब एक मेल गैमीट बना रहा होगा तो फीमेल गैमीट बना रहा होगा, ठीक है। ये जो स्टेज दिख रही है वो क्या है, ये ये अम्ब्रेला लाइक यानी क्या है, मेड्यूसा, मेड्यूसा। जबकि पॉलिप और मेड्यूसा दोनों ही हेप्लॉइड है, सॉरी डिप्लॉइड है, ये भी डिप्लॉइड है, ये भी डिप्लॉइड है, समझना। पर एसेक्सुअली ये कैसे, by asexual reproduction, asexual reproduction, asexual reproduction से मेड्यूसा बन रहा है। और मेड्यूसा की अगर बात की जाए ना तो ये बनाएगा मान लो मेल गैमीट, ये बनाएगा मान लो फीमेल गैमीट, समझना मेरी बात। गैमीट बन रहे हैं और जहां गैमीट बनते हैं मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। और ये मेल और फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज भी तो होंगे, बनेंगे तो फ्यूज होंगे, समझ रहे हो, फ्यूज होंगे तो फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी मेड्यूसा हमेशा सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो क्या बनेगा आगे जाकर के, ठीक है, जाइगोट बनेगा, और zygote convert into larva, larval stage देखने को मिलेगी, लार्वा, लार्वा यहां देखने को मिलेगा। और यही लार्वा धीरे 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 मूव करेगा और अटैच हो जाएगा सॉलिड सरफेस से, समझना। और बाइसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी पॉलिप कैसे बन रहा है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से, यानी पॉलिप जो बन रहा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू बन रहा है, मेड्यूसा बन रहा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू। ये सेक्सुअली पॉलिप प्रोड्यूस करेगा, ये एसेक्सुअली मेड्यूसा, ये सेक्सुअली पॉलिप, ये एसेक्सुअली मेड्यूसा, ये पूरी लाइफ साइकिल चलती रहेगी अल्टरनेटिवली। समझ रहे हो ना मेरी बात? इसी को बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या मेटाजेनेसिस। समझ में आया नहीं आया? इसी को बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या मेटाजेनेसिस। इससे समझ में आएगा कि किस तरीके से ये पॉलिप और मेडुसा, पॉलिप और मेडुसा का खेल खेलते हैं, समझ रहे हो? सेक्सुअली एसेक्सुअली, इसी को बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जो एनसीईआरटी के हिसाब से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, very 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 important. Coelenterata का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, समझ रहे हो? तो ये मैंने सब बताई दिए पॉइंट्स, ठीक है। सिसाइल भी होते हैं, ठीक है, सिलेंड्रिकल होते हैं, ठीक है, लाइक हाइड्रा, एक एग्जांपल हाइड्रा दे रखा है मैंने आपको, ऑरोडाइमसिया भी दे रखा है मैंने, गोर्गोनिया भी लिखा दिया है, ठीक है। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला शेप जो होते हैं फ्री स्विमिंग होते हैं, ठीक है। एक ही एग्जांपल है ऑरीलिया जेलीफिश, ठीक है, नाइट, ठीक है, cnidarians which exist in both form, जो दोनों फॉर्म में एग्जिट करते हैं, ठीक है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन जहां देखने को मिलता है, ठीक है, जिसको मेटाजेनेसिस बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे, जिसके अंदर polyp, polyp produce medusa asexually, जबकि मेड्यूसा प्रोड्यूस पॉलिप सेक्सुअली। कहां देखने को मिल रहा है ऐसा? Obelia, Obelia and Physalia, Obelia and Physalia. तो ओबेलिया की लाइफ साइकिल मैंने एक्सप्लेन कर दी है, समझे? तो ये आपका सीलेंट्रेट एकदम बढ़िया तरीके से एंड होता है, यहां पर इसकी एंडिंग हो जाती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके ये हैं जो मैंने लिखा है, ठीक है। एनसीईआरटी में डायग्राम भी दिखा रखा है पॉलिप और मेडुसा का, ध्यान से देखो, ये क्या दिख रहा है आपको, ये क्या दिख रहा है आपको, ये आपको अम्ब्रेला लाइक दिख रहा है स्ट्रक्चर, ये आपको सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर दिख रहा है, मतलब ये मेड्यूसा है, ये पॉलिप है, पॉलिप, पॉलिप है, वो मेड्यूसा है, समझ रहे हो ना मेरी बात? तो पॉलिप और मेड्यूसा दोनों दे रखे हैं। ये एडेम्सिया का डायग्राम दे रखा है इन्होंने, एडेम्सिया, बी वाला एडेम्सिया है, ठीक है। और ये ऑरीलिया है, ऑरीलिया, ऑरीलिया, ठीक है। तो अब बताओ, जहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होगा, ठीक है। एग्जाम्पल कुछ मैंने रंग बिरंगे एग्जाम्पल डाल दिए हैं जो आपकी मेमोरी में चले जाएंगे और आपको याद दिलाएंगे कि भाई हम ऐसे थे, ठीक है। तो मेमोरी में डालने के लिए कुछ, जैसे एग्जाम्पल में आपको एनसीईआरटी ने क्या कहते रखा है, फाइसेलिया, इसको पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर बोलते हैं। पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर समझते हो? मानो कोई पुर्तगाली है, पुर्तगाली है, हैट लगाए है, बड़े बड़े उसके बाल हैं, और पुर्तगाली जब लड़ने जाते थे ना तो ऐसी हैट लगाते थे लंबी सी इस तरीके से, ठीक है। वॉर पर लड़ने जाते थे, पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर, एक ऐसा पुर्तगाली जो हाथ में कुछ लेकर के बड़े बड़े बाल बिखरे हुए हैं और लड़ने जा रहा है, वो है Physalia, Portuguese man of war. दिख रहा है ना आपको, ठीक है। मानो उसका चेहरा उधर होगा, चेहरा उधर होगा, उसकी नोज आई सब इधर होगी, ठीक है। ये इसके बाल हैं, ये इसकी हैट है, पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर, ठीक है। एडेमसिया सी एनीमून, एडेमसिया सी एनीमून, अभी डायग्राम दिखाया था एनसीईआरटी ने भी, कुछ ऐसी होती है sea anemone. Pennatula, Pennatula like a sea pen, राजा महाराजा पहले पेन जो लिखते थे, पेनेटुला सी पेन। तो ये तीन डायग्राम आपको याद रहेंगे, ये पेनेटुला हो गया सी पेन, ये ठीक है, अडेमसिया हो गया सी एनीमून, ये Portuguese man of war. NCERT ने तीन एग्जाम, दो एग्जाम्पल और दिए हैं, ठीक है। Gorgonia, Gorgonia like a Chinese fan, Gorgonia sea fan, sea fan बोलते हैं, बोलते हैं। और मेंड्राइना, मेंड्राइना इसको ब्रेन कोरल बोलते हैं, लाइक अ ब्रेन, सेरिब्रम जैसा स्ट्रक्चर होता है, so it is called brain coral, ठीक है। टोटल फाइव एग्जाम्पल हैं और फाइव एग्जाम्पल मैंने कई बार रिपीट किए हैं, तो मुझे लगता है आपको याद हो गए होंगे, समझे। तो ये आपका porifera और सीलेंट्रेटा आपके ब्रेन में सेट हुआ होगा, दो phylum कंप्लीट हो गए। हम एंटर करेंगे अब थर्ड phylum पर, ठीक है, टीनोफोरा। टीनोफोरा, टीनो मतलब क्या होता है समझ रहे हो, कॉम्ब, कॉम्ब प्लेट बियरर, ऐसे एनिमल जो कॉम्ब प्लेट को बियरिंग, बियर करते हैं, वो टीनोफोरन्स है, ठीक है। जैसे देखो मैंने बताया सीलेंट्रेटा टीनोफोरा के कॉमन फीचर नहीं याद रखने, क्वेश्चन नहीं आएगा, उन फीचर पे क्वेश्चन आएगा जो स्पेसिफिक फीचर हैं, स्पेसिफिक टीनोफोर्स के या स्पेसिफिक, ठीक है, आप बोल सकते हो नाइडेरियंस के, ठीक है, जो डिस्टिंग्विश करते हैं दोनों के अंदर दरार पैदा करते हैं, बस उनको याद रखो, उन पर क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो पहले तो मैं एक बेसिक फीचर बता दूं टीनोफोर्स का, ये कुछ ऐसे होंगे, एनसीईआरटी का डायग्राम भी बता रहा हूं।
एक, दो, चार, ऐसे, ठीक है। टोटल एट प्लेट नजर आएंगे आपको, ठीक है, टोटल एट प्लेट। और देखोगे like a comb, like a comb, comb की तरह, लाइक अ कॉम्ब, कंगे के जैसे, मानो कोई कंगा लगा दिया हो, सिलिएटेड है, comb bearer, like a plate को धारण करने वाले कॉम्ब बियरर, इनको बोलते हैं टीनोफोर्स। समझ रहे हो ना? हम्म, समझ रहे हो या नहीं समझ रहे? ठीक है, या फोकस करो, ठीक है। आज यार पांच phylum का टारगेट है आज अपना, ठीक है। अभी तीसरा phylum है आज, अभी दो phylum और बचे हैं, ठीक है। चलो अब समझो मेरी बात, ये इस तरीके से कॉम्ब बियरर हैं, CTENOPHORA कॉम्ब बियरिंग एनिमल, ठीक है। और यहां पर टेंटिकल्स भी होते हैं इनके अंदर, दिखा देते हैं यहां ऐसे होते हैं बिल्कुल सी वॉलनट जैसे, ठीक है। ऐसे एट कॉम्ब प्लेट होते हैं इनके पास, एट होते हैं, एट सिलिएटेड होते हैं, ठीक है। Ctenophores commonly known as sea walnut भी बोल देते हैं इसको, सी वॉलनट भी बोल देते हैं इसको, सी वॉलनट, सी वॉलनट भी बोल देते हैं इसको, commonly known as sea walnut, समुद्री अखरोट जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है। कॉम्ब जेली, क्योंकि इसमें जेल भरा होता है, ठीक है। एक्सक्लूसिवली मरीन, मतलब यहां ये स्पेसिफिक फीचर है इसका, ठीक है। ये स्पेसिफिक फीचर क्वेश्चन मार्क बना रहा हूं। जबकि COELENTERATE की बात करूं, टीनोफोर्स की बात करूं, उसमें नाइडेरियंस की, तो नाइडेरियंस हाँ मोस्टली मरीन थे, but some present in fresh water. यहाँ फ्रेश वाटर का चक्कर ही नहीं है, ओनली और ओनली मरीन वाटर। सिमेट्री दोनों के अंदर रेडियल है, मत याद रखो। डिप्लोब्लास्टिक दोनों है, मत याद रखो। टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन दोनों में मत याद रखो, ठीक है। Body bear eight external row, बाहर की तरफ देखोगे एट एक्सटर्नल रो दिख रहे हैं। जो सिलिएटेड कॉम्ब प्लेट हैं, एट कॉम्ब प्लेट हैं, सिलिएटेड होती हैं, जो लोकोमोशन में हेल्प करती हैं, हेल्प इन लोकोमोशन।
लोकोमोशन में हेल्प करती हैं, क्लियर है बिल्कुल, हेल्प इन लोकोमोशन, ठीक है। डाइजेशन उसकी तरह पहले एक्स्ट्रा सेलुलर फिर इंट्रासेलुलर, तो याद नहीं रखना, ठीक है, समझ गए ना मेरी बात, कॉमन फीचर्स हैं। अब जो मैंने अंडरलाइन किए वो स्पेसिफिक फीचर्स हैं। अब अगला स्पेसिफिक फीचर क्या है यहां पर, अगला स्पेसिफिक फीचर क्वेश्चन आएगा, बायोल्यूमिनेसेंस। बायोल्यूमिनेसेंस, चमके जैसे जुगनू, ठीक है, जुगनू की तरह चमकते हैं, बायोल्यूमिनेसेंस दिखाते हैं, ठीक है, लाइट को एमिट करते हैं, ये खास प्रॉपर्टी है। नाइडेरियंस के पास ऐसी प्रॉपर्टी नहीं थी, ठीक है, ये खास प्रॉपर्टी है भाई, इनका स्पेसिफिक फीचर है, ठीक है, बायोल्यूमिनेसेंस, ठीक है, प्रॉपर्टी ऑफ एमिट लाइट, ठीक है, वेल मार्क्ड टीनोफोर्स, जो टीनोफोर्स को सबसे अलग करती है, खास प्रॉपर्टी है इनकी, ठीक है। सेक्स आर नॉट सेपरेटेड, क्योंकि एचएमबी कंडीशन दोनों के अंदर मिल रही है, उसमें भी उसमें भी, ठीक है, तो इसमें तो कोई ज्यादा अंतर है नहीं। हाँ, रिप्रोडक्शन ओनली और ओनली सेक्सुअल होगा, ओनली सेक्सुअल होगा, एसेक्सुअल नहीं होता, ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। वहां पर एसेक्सुअल सेक्सुअल दोनों था, यहां सेक्सुअल एसेक्सुअल नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल होगा। हाँ, वहां इनडायरेक्ट था, यहां भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, क्योंकि लार्वा यहां पर भी प्रेजेंट होता है, तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट ही होगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। एग्जाम्पल बहुत ज्यादा नहीं है, दो ही एग्जाम्पल है, एक तो प्लूरोब्रैकिया है, एक टीनोप्लेना है। और प्लूरोब्रैकिया का डायग्राम बना रखा है, प्लूरोब्रैकिया का डायग्राम बना रखा है, तो एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल दो ही है, प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लेना। फिनिश। यहां करके टीनोफोर्स हमारे एंड हो जाते हैं, ठीक है। और अब चालू करते हैं इसके बाद, ठीक है, अब दो phylum बचते हैं हमारे, कौन कौन से, ठीक है। अब ये कॉमन phylum थे, PORIFERA, COELENTERATE, CTENOPHORA, लगभग एक जैसे, ठीक है, कहीं ना कहीं इनमें कनेक्शन है, पर अब एकदम अलग जा रहे हैं, ठीक है, पैरासाइट पर आ रहे हैं हम, ठीक है, समझ रहे हो, हम फ्लैट वॉर्म पढ़ने वाले हैं और राउंड वॉर्म पढ़ने वाले हैं, एकदम जंप कर रहे हैं पैरासाइट पर, वो पर वो दोनों एक जैसे हैं, ठीक है, मजा आएगा, ठीक है। एक फ्लैट वॉर्म है, एक राउंड वॉर्म है, एक चपटे कृमि है और एक गोल कृमि है, ठीक है। तो इस पर हम एंटर कर रहे हैं, यानी PLATYHELMINTHES और एस्केहेलमिन्थीज की बात कर रहे हैं, ठीक है, phylum PLATYHELMINTHES और phylum aschelminthes. करते हैं स्टार्ट, चलो, ठीक है। प्लेटी मतलब क्या होता है पता है? प्लेटी, प्लेटी मतलब होता है बेटा फ्लैट, हेलमिन्थीज मतलब वॉर्म, समझना, ऐसे वॉर्म जो डोर्सल और वेंट्रल साइड से फ्लैटेंड हो, समझ रहे हो, ऐसे वॉर्म जो डोर्सल और वेंट्रल साइड से फ्लैटेंड हो उनको हम बोलते हैं, ठीक है, PLATYHELMINTHES। तो मैं बता देता हूं ये वाली बात, प्लेटी प्लेटी मतलब फ्लैटेंड, हेलमिन्थीस मतलब वॉर्म, यानी ऐसे वॉर्म जो डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं उनको PLATYHELMINTHES बोलते हैं, ठीक है। They have dorso ventrally flattened, dorsal और वेंट्रल साइड से कैसे हैं, फ्लैटेंड है, ठीक है। So it's called flat worm, ठीक है, आप समझ रहे हो, इसलिए इनको फ्लैट वॉर्म बोलते हैं। समझ में आया? तो बेसिक फीचर की अगर मैं बात करूं तो इनमें सबसे पहले आता है ये कैसे होते हैं, ठीक है, इनका हैबिटेट क्या है। तो मोस्टली एंडोपैरासाइट होते हैं, but some present some free living type के होते हैं, जैसे प्लेनेरिया, ठीक है। अच्छा, ये सिसाइल होते हैं ना, ठीक है, फ्री रहते हैं, ठीक है, सिसाइल वाला कंसेप्ट अब नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, इनमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा? आप बोलोगे अब तो भाई टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चालू, सॉरी टिश्यू कह रहा हूं, टिश्यू हो चुका है, अब organ level of organisation start होता है भाई। Cellular level of organisation Porifera में, ठीक है, tissue level of organisation Coelenterata Ctenophora के अंदर, और organ level of organisation Platyhelminthes में स्टार्ट हो जाता है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। और इसके बाद organ system level of organisation. Symmetry कैसी होगी भाई? बायलेटरल सिमेट्री होगी, रेडियल तो नहीं मिलती है यहां पर, ठीक है। अच्छा, इसमें सिंगल ओपनिंग होती है या माउथ और एनस दोनों होते हैं? No, single opening like Coelenterata which act as mouth and anus, common feature है, ठीक है। इसके बाद हाँ, राउंड वॉर्म के अंदर ट्यूब विद इन ट्यूब आ गया था, माउथ और एनस दोनों प्रेजेंट थे, ठीक है। देखो अब पहला लेक्चर बहुत जरूरी था, मैं पहले लेक्चर को हर लेक्चर में जोड़ना चालू कर दूंगा और इससे क्या होगा, रिवीजन होगा। जिन बच्चों ने पहला लेक्चर नहीं देखा है तो यार रिक्वेस्ट है, पहला लेक्चर पहले देखो, तब सेकंड लेक्चर से मजा आएगा, ठीक है, समझ रहे हो? तो क्योंकि वही चीजें मैं यूज कर रहा हूं बार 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 बार, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। तो अब ये बेसिक है, ठीक है, बेसिक रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो सेक्सुअल भी मिलता है, एसेक्सुअल भी मिलता है, एसेक्सुअल प्लेनेरिया मिलता है, हाई रीजनरेशन पावर होती है, समझ रहे हो। डेवलपमेंट की बात करते हैं तो यहां पर भाई लार्वल स्टेज भर भर की होती है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट भर भर के लार्वल स्टेज है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। They are mostly endoparasite. Endoparasite में दो आ गए, एक प्लेटी और एसके, बोथ आर एंडोपैरासाइट, ठीक है। They are mostly endoparasite, ठीक है, आप समझना मेरी बात। इंक्लूडिंग कहां मिलते हैं ये भाई, ह्यूमन के अंदर भी मिलते हैं। Flatworm are bilaterally, bilaterally symmetrical. Radial की बात अब खत्म हो गई। ट्रिप्लोब्लास्टिक, सब ट्रिप्लोब्लास्टिक चलेंगे अब यहां से सभी, ध्यान रखना है। इससे पहले हमने सीलोम की बात नहीं की थी क्योंकि सीलोम को बनाने के लिए मीजोडर्म की रिक्वायरमेंट होती है, तो मीजोडर्म तो थी नहीं। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन यहां से चालू हुई है, मींस मीजोडर्म यहां पर आई है, बट अभी ये मीजोडर्म कैविटी नहीं बना रही, ठीक है, सॉलिड है, समझना मेरी बात। इसीलिए अभी ये ए सीलोमेट है, अभी सीलोम नहीं बनी, अभी ए सीलोमेट है। इसके बाद पढ़ाऊंगा एस्केलमिन्थीस, वहां सीडोसिलोमेट है, उसके बाद टोटली ट्रू सीलोमेट, कोई चक्कर ही नहीं है, ठीक है। हाँ भाई, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बता ही चुका हूं। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हुक एंड सकर। अब समझो मेरी बात, ये एक ऐसे जीव हैं एक ऐसी जगह रहते हैं, इनका हैबिटेट क्या है मानो, ठीक है, इनका जो हैबिटेट है एक ऐसी जगह है जहाँ पल पल भूकंप आते हैं, समझना, जहाँ रुक रुक करके एसिड की बरसात होती है, समझना मेरी बात, जहाँ बाढ़ तो आती रहती है। अब बताओ ऐसी जगह कोई रह सकता है? भाई ये बंदे हैं, रहते हैं, मस्त तरीके से रहते हैं, ठीक है, आपकी गट में रहते हैं भाई, ठीक है, हर समय पेरिस्टालसिस हो रही है, भूकंप आ रहा है, जब तुम एक जग पानी पी जाते हो तो इनके लिए तो बाढ़ आ जाती है ना, फिर भी, फिर भी डटे रहते हैं, समझ रहे हो। तुम खा रहे हो, एसिड, एसिड अंदर जा रहा है, फिर भी डटे हुए हैं, समझना मेरी बात, एसिड जा रहा है फिर भी डटे हुए हैं, एसिड का कोई इफेक्ट ही नहीं हो रहा इनके ऊपर, कोई इफेक्ट नहीं हो रहा। ये है भाई एडेप्टेशन, ये है बेहतरीन एडेप्टेशन। तो इन्होंने कुछ तो किया है जिस वजह से ये इतनी अनफेवरेबल कंडीशन में रह पा रहे हैं। इट इज एडेप्टेशन, ये पैरासिटिक एडेप्टेशन है। हर किसी में बूता नहीं था, इनके पास बूता था, इसलिए इन्होंने एडेप्टेशन अपने अंदर डेवलप की, समझना। तो इनके पास क्या होते हैं, हुक होते हैं, सकर होते हैं, हुक लंगड़ भाई लगा लिया, अब आने दो बाढ़, कैसे हम मूव कर पाते हैं, ठीक है। हुक होते हैं, सकर होते हैं, जिसकी वजह से ये मेंटेन रह पाते हैं। तो अब मैं पूरा इसका डायग्रामेटिकली समझाता हूं तो बहुत बढ़िया समझ में आएगा। आगे से डायग्राम दे रखा है, देखो एक डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी ने PLATYHELMINTHES का, और इधर दे रखा है लिवर फ्लूक फैशियोला, फैशियोला हेपेटिका, ठीक है। तो पहले मैं इसका जरा थोड़ा सा, थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा, जिसमें हुक वाला कंसेप्ट क्योंकि neet में एक बार पूछा गया है तो वो क्लियर हो जाएगा। इतने पार्ट को मैं थोड़ा सा मैग्नीफाई करूँगा, समझना, थोड़ा सा इसको मैग्नीफाई करते हैं ऐसे यहां पर आकर के, ठीक है। अगर मैग्नीफाई करके देखोगे ना तो ये ऐसे ऐसा स्ट्रक्चर आएगा, ऐसा स्ट्रक्चर कुछ आएगा इनका, ठीक है, जो हेड वाला रीजन होता है। और यहां पर दो कतारें होती हैं, रो वन एंड टू, इन दोनों कतारों में लगे होते हैं हुक, जिनकी हेल्प से ये इंटेस्टाइन के अंदर अपने को होल्ड करके रखते हैं, समझना। इसके अलावा इनके पास सकिंग, सकर, सकर होते हैं बेटा, सकर, सकर। देखो एक तो यहां होगा, एक इधर होगा, एक इधर होगा, एक देखेगा नहीं पीछे होगा, ठीक है, पीछे होगा। तो टू रो होती है हुक्स की, समझना। ये क्या है, हुक, टू रो होती हैं, ठीक है, हुक्स की, जिसके अंदर ट्वेंटी टू से लेकर के थर्टी टू तक मान लो, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, हुक्स होते हैं थर्टी टू, अप्रोक्सीमेटली थर्टी टू तक हुक होते हैं इनके पास, समझ रहे हो? तो लगभग इनके पास टू रो होती हैं, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो यहां पर लगभग ट्वेंटी टू से लेकर के थर्टी टू क्या होते हैं, टू रो होती है हुक्स की। और हुक का काम क्या है, एडहेसन, किसी चीज को जकड़ लेना। जबकि सकर का काम क्या होता है, सकर एडहेसन का भी काम करते हैं और इंजेक्शन का भी काम करते हैं, समझाता हूं मैं, ठीक है। ये सब क्या है, सकर है। ये नीचे का स्ट्रक्चर तो सिंपल ऐसे ही बनेगा, बना देता हूं इसी से, ठीक है। ये सब सकर्स हैं, सकर्स। सकर्स कितने होते हैं, फोर होते हैं। हुक का काम क्या होता है, ओनली अटैचमेंट। अगर मैं सकर की बात करूं ना, सकर का काम क्या होता है, सकर क्या काम करते हैं, अटैचमेंट तो करते ही हैं, प्लस इंजेक्शन ऑफ फूड, खाने का अंतःग्रहण भी करते हैं, इंजेक्शन ऑफ फूड भी करते हैं, खाने का अंतर्ग्रहण, ठीक है। सकर खाने को निगलने में भी हेल्प करते हैं, चिपक भी जाते हैं, अटैचमेंट में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये दो पैरासिटिक एडेप्टेशन है इनके पास, जो टीनिया में तो खासतौर से देखने को मिलती है, क्योंकि अगर मैं हुक्स की बात करता हूं तो हुक कहां प्रेजेंट होते हैं, हुक मैं लिखता हूं ब्रैकेट में प्रेजेंट इन टीनिया, ठीक है, PLATYHELMINTHES में टीनिया के अंदर, ठीक है, टेप वॉर्म में टीनिया बोल सकते हो। जबकि अगर मैं सकर की बात करता हूं, सकर ये ये जो दिख रहे हैं ना, ये सकर यहां लिख देता हूं कहां प्रेजेंट होते हैं, सकर्स कहां प्रेजेंट होते हैं, सकर सबके अंदर होते हैं, ठीक है, टीनिया में भी होते हैं, ठीक है, टीनिया में भी होते हैं, ठीक है, फैशियोला में भी होते हैं, प्लेनेरिया में भी होते हैं, सबके पास सकर्स होते हैं, ठीक है, सकर सबके पास होते हैं, पर हुक सिर्फ और सिर्फ टीनिया के पास होते हैं, ठीक है। टीनिया मतलब टेप वॉर्म जो लिखा ही हुआ है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। एक यहां पर फैशियोला, लिवर फ्लूक को ही हम एक नाम और देते हैं, फैशियोला हेपेटिका बोलते हैं, हेपेटिका, हिप्पा, हिप्पो, हिपार, कहीं भी आ गया समझ लो लिवर की बात चल रही है। फैशियोला हेपेटिका एक ऐसा फ्लैट वॉर्म हेपेटिका जो लिवर की बाइल डक्ट में रहता है, उसको फैशियोला हेपेटिका या लिवर फ्लूक बोलते हैं। समझ में आया, इसलिए इसको लिवर फ्लूक बोलते हैं। तो फैशियोला हेपेटिका की भी एक खास बात है, इससे काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपको। ध्यान से देखोगे ये तो ओरल सकर, यहां ओरल सकर देखने को मिल रहा है, ओरल, ओरल सकर देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये वेंट्रल सकर है, एक बार कहीं पूछा गया था इसलिए, वेंट्रल सकर। इसके अलावा यहां पर एक्सक्रीटरी पोर भी होता है इनके, एक्सक्रीटरी पोर यहां पर होगा, एक्सक्रीटरी पोर, ठीक है। और एक्सक्रीटरी पोर की अगर बात की जाए ना तो ये इस तरीके से कैनाल होगी और ये सबसाइडरी कैनाल्स होंगी, सबसाइडरी कैनाल्स इस तरीके से। इनमें जुड़ी होती हैं flame cells, flame cells, flame cells, मैं ऐसे बना दे रहा हूं। ये एक्सक्रीटरी सेल्स होती हैं, फ्लेम सेल्स, मैं लिख लेता हूं, ठीक है, for excretion, for excretion flame cell, इसलिए एक्सक्रीटरी पोर नीचे बना होता है, ठीक है। तो दो डायग्राम मैंने समझा दिए, वापस आ रहा हूं मैं। Hooks and sucker are present in parasitic form, क्योंकि ये पैरासिटिक एडेप्टेशन है, पैरासिटिक एडेप्टेशन है तो प्रेजेंट तो होगी, आप समझ रहे हो, प्रेजेंट तो होगी। Some of them absorb nutrition from their host directly through body surface, क्योंकि भाई कई का शरीर इतना लंबा होता है जैसे टेप वॉर्म का, तो बॉडी सरफेस से ही, बॉडी सरफेस से ही आपके डाइजेस्टेड फूड को वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, क्योंकि पैरासाइट है, डाइजेशन तो खुद करना नहीं है, ठीक है, आप डाइजेशन करते हो उसको वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। क्लियर है बिल्कुल, ये पैरासिटिक एडेप्टेशन है इनकी, ठीक है। तो डायग्राम मैंने समझा ही दिया है इसमें क्या क्या चीजें हो सकती हैं, ठीक है। इसको नीचे स्लाइस करते हैं, ठीक है। अब आ जाओ, ठीक है। स्पेशलाइज्ड सेल क्या बोलते हैं इनको, फ्लेम सेल, अभी बताया मैंने, क्या बोलते हैं इनको, फ्लेम सेल, ठीक है। हेल्प इन ऑस्मो रेगुलेशन, यानी एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में पार्टिसिपेट करते हैं फ्लेम सेल। अच्छा, फ्लेम सेल का और भी कुछ बोलते हैं इनको, ठीक है, इनको सोलिनोसाइट सेल भी बोलते हैं, सोलिनोसाइट सेल भी बोलते हैं। अच्छा, इनको प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं, प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं, protonephridia, protonephridia, solenocyte cell, flame, समझ रहे हो ना, कई नाम है इनके, ठीक है। सेक्स नॉट सेपरेटेड, सेपरेटेड नहीं है मतलब अभी भी यहां पर क्या देखने को मिल रही है, एच एम बी कंडीशन देखने को मिल रही है, ठीक है। Fertilization is internal, fertilization internal ही होगा, ठीक है। And development is through many larval stage, यानी इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट डायरेक्ट, ठीक है। इंटरनल क्या होगा भाई? एक्सटर्नल के लिए कोई मीडियम चाहिए, पानी में तो रहते नहीं है भाई ये, ठीक है, जो उसके थ्रू कर लेंगे, ये बॉडी के अंदर रहते हैं, तो फर्टिलाइजेशन मजबूरी है इनकी, इंटरनल ही होगा, समझना। अगर मैं बात करूं, ठीक है, रिप्रोडक्शन की, मैं यही लिख देता हूं, ठीक है, रिप्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं तो रिप्रोडक्शन सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों ही मिलेगा इनके अंदर, सेक्सुअल भी मिलेगा एसेक्सुअल भी मिलेगा, समझना, सेक्सुअल और एसेक्सुअल। एसेक्सुअल कहां देखने को मिल रहा है? प्लेनेरिया, प्लेनेरिया के अंदर क्वेश्चन आता है, हाई रीजनरेशन पावर होती है इसके अंदर, high regeneration power, asexual reproduce करता है, ठीक है। जबकि सेक्सुअल की अगर बात करूं ना, तो सेक्सुअल के अंदर जो फर्टिलाइजेशन होगा, समझना, फर्टिलाइजेशन सेल्फ भी होता है और क्रॉस भी होता है। सेल्फ कहां पर होगा? सेल्फ कहां पर होगा? टीनिया के अंदर। क्रॉस कहां पर होगा? क्रॉस जरा बताओ, क्रॉस कहां पर होगा? इसके अलावा प्लेनेरिया बच्चा, उसमें क्रॉस होगा, और फैशियोला में, फैशियोला एंड प्लेनेरिया, समझ रहे हो ना भाई। टीनिया में बगल बगल में सेगमेंट होते हैं, दो सेगमेंट आपस में मिल जाते हैं तो एक तरीके से सेल्फ फर्टिलाइजेशन बोलते हैं इसको, ठीक है। बट फैशियोला और प्लेनेरिया के अंदर मजबूरी है, एचएमबी होती है भी करते क्रॉस है, समझ में, अर्थवॉर्म की तरह। तो ये समझ में आ गया होगा रिप्रोडक्शन वाला पार्ट, सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों ही है इसके अंदर। प्लेनेरिया में हाई रीजनरेशन पावर होती है, ये एनसीईआरटी में दे रखा है, भूल मत जाना, क्वेश्चन आता है। सम मेंबर्स लाइक प्लेनेरिया, लो सामने ही आ गया, possess high regeneration capacity, asexually reproduce करता है, रीजनरेशन पावर बहुत हाई होती है। अब यहां एग्जांपल दो ही आपके सिलेबस में, तो टीनिया दे रखा है इन्होंने, ठीक है, एक फैशियोला दे दे रखा है, जिसमें फैशियोला की लाइफ साइकिल बहुत इंपॉर्टेंट है। Life cycle of Fasciola hepatica, इसको नहीं भूलना भाई, ठीक है। तो life cycle of Fasciola hepatica भूलनी नहीं है, क्लियर है बिल्कुल। अगर मैं फैशियोला हेपेटिका की लाइफ साइकिल की बात करूं तो मैं एक ड्रॉ कर रहा हूं फटाफट यहां पर, एक मिनट देखो, life cycle of Fasciola, liver fluke भी बोल सकते हो या Fasciola hepatica, hepatica, Fasciola hepatica, इसकी लाइफ साइकिल बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं शॉर्ट लिख रहा हूं, शॉर्ट समझना मेरी बात। इसकी लाइफ साइकिल मोनोजेनेटिक होती है, डाइजेनेटिक, कुछ बेसिक बातें ध्यान रखनी है आपकी। इसकी लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होती है, डाइजेनेटिक। डाइजेनेटिक का मतलब होता है complete in two host, complete in two host. भाई दो होस्ट होंगे तो एक प्राइमरी एक सेकेंडरी होगा, तो प्राइमरी कौन होगा, सेकेंडरी कौन होगा, ये ध्यान रखना है। एक प्राइमरी होस्ट होगा, प्राइमरी होस्ट होगा तो एक सेकेंडरी होगा। प्राइमरी वो होता है जहां पर कैसा होगा, सेक्सुअल। प्राइमरी कौन होगा, सेक्सुअल। सेकेंडरी वो होगा जहां एसेक्सुअल होगा ऑलवेज। तो प्राइमरी का एग्जांपल बताओ, प्राइमरी किसके अंदर होगा? प्राइमरी होगा गोट के अंदर, सीप के अंदर, समझ रहे हो। सेकेंडरी का होगा स्नेल, स्नेल के अंदर। तो ये गोट, शीप, स्नेल, ये आपको याद रखने, ठीक है। इसकी लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होती है, लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होती है, दो होस्ट होते हैं। जब भी किसी की लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होगी तो हमेशा दो होस्ट होंगे, एक प्राइमरी होगा एक सेकेंडरी होगा। आप समझ रहे हो ना मेरी बात? एक सेकेंडरी होगा। प्राइमरी यहां पर कौन होगा? गोट होगी या शी, अरे शीप या शीप होगी, गोट होगी या शीप होगी, अरे गोट होगी या शीप होगी, ये प्राइमरी है क्योंकि इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है। स्नेल, स्नेल घास में पड़ा हुआ होता है, ठीक है, इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, इसलिए इसको सेकेंडरी होस्ट बोलते हैं। ये चीजें तो हर पैरासाइट की याद रखनी है आपको, हर पैरासाइट की, ठीक है। अब समझो मेरी बात, इसके लार्वा की मैं बात बता रहा हूं, ठीक है। तो जो मेल और फीमेल होते हैं वो गोट या शीप के बाइल डक्ट में रिप्रोडक्शन करते हैं और अपने लार्वा को छोड़ देते हैं गोट की गट में। लार्वा गट से होता हुआ बाहर आ जाता है, ठीक है, सॉइल में, घास में। जो लार्वा घास में आता है वो कौन सा लार्वा होता है, ठीक है, आप समझना, मिरासीडियम लार्वा। कहानी चालू होगी मिरासीडियम लार्वा से, ठीक है। ये मान लो प्राइमरी होस्ट है, प्राइमरी होस्ट है। प्राइमरी होस्ट के अंदर क्या होगा, अंदर होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसमें क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद जो पहला लार्वा बनेगा, फर्स्ट लार्वा, फर्स्ट लार्वा वो क्या बनेगा, ठीक है, miracidium larva, miracidium larva, first larva.
Miracidium larva, it is the first larva, it is infective stage for snail. ये सेकेंडरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज होती है। जो फर्स्ट लार्वा मेरासीडियम लार्वा होता है ना, ये गट से बाहर निकला रिप्रोडक्शन के बाद, सॉइल में पड़ा हुआ है। अब सॉइल में धीरे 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 स्नेल मिल जाता है इसको। स्नेल के ऊपर की तो हार्ड सेल होती है, पर उसके रेस्पिरेटरी पोर होते हैं, उनसे एंटर कर जाता है अंदर, स्नेल के अंदर, ठीक है। तो ये मिरासीडियम लार्वा क्या करेगा, एंटर इन स्नेल, स्नेल में एंटर करेगा और एंटर करके, समझना, स्नेल में एंटर करेगा ये miracidium larva, enter in snail, और ये उसकी गट के अंदर अपने अराउंड एक सिस्ट बना लेगा और बन, इसको बोलेंगे स्पोरोसिस्ट। स्पोरोसिस्ट स्ट्रक्चर बन जाएगा, स्पोरोसिस्ट स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। ये miracidium larva first larva infective stage for snail, ये स्पोरोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा स्नेल के अंदर, क्लियर, उसकी गट के अंदर, उसकी गट के अंदर। अब ये स्पोरोसिस्ट की अगर मैं बात करूं, स्पोरोसिस्ट की अगर मैं बात करूं तो ये स्पोरोसिस्ट धीरे से कन्वर्ट होगा, मतलब खाएगा पिएगा, अपने साइज को बढ़ाएगा और साइज को बढ़ा के बना देगा रेडिया। रेडिया जब खा पी के रेडिया बन जाएगा, साइज बड़ा हो जाएगा, अब जब खाएगा पिएगा गट में रेडिया में कन्वर्ट होगा, तब ये एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा, ठीक है। और रेडिया से बनेगा सरकेरिया, रेडिया से बनेगा cercaria, redia convert into cercaria, redia convert into cercaria, redia cercaria में कन्वर्ट होगा, रेडिया सरकेरिया में कन्वर्ट होगा। अच्छा, रेडिया सरकेरिया में कैसे कन्वर्ट होगा, कितने कन्वर्ट होंगे, सिक्स टू एट, एक रेडिया से छह से आठ, छह से आठ सरकेरिया बनेंगे by asexual reproduction, by asexual reproduction. इसको क्या बोलते हैं, पार्थिनोजेनेसिस।
अब समझना, cercaria, redia convert into cercaria. अब सर्केरिया जो है, समझना, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया, ठीक है। अब सर्केरिया जो बनेगा ना, ये कन्वर्ट होगा मेटासर्केरिया के अंदर। अच्छा अच्छा अच्छा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, स्पोरोसिस्ट बन गया, ठीक है, रेडिया बन गया, सर्केरिया बन गया, ठीक है ठीक है। अब बनेगा मेटासर्केरिया, समझना मेरी बात, ठीक है, बस इतनी बात समझनी है आपको। अच्छा एक चीज मैं ऐड कर रहा हूं, रुको रुको रुको, ठीक है, रेडिया, इसको मैं थोड़ा सा इधर ऐड कर रहा हूं, थोड़ा सा चेंज करके समझना। एक्चुअल में जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा ना, वो सबसे पहले स्पोरोसिस्ट बन गया। अब स्पोरोसिस्ट कन्वर्ट हो रहा है रेडिया में, कितने रेडिया बनेंगे? यहां बनेंगे लगभग छह से आठ रेडिया, छह से आठ रेडिया बनेंगे, समझना। जो छह से आठ रेडिया बन रहे हैं ना, अच्छा इसको एक मिनट को चेंज ही करता हूं, एक मिनट रुकना, चलो ठीक है, स्पोरोसिस्ट बन गया। अब समझो, अब ये स्पोरोसिस्ट, ये स्पोरोसिस्ट अपने साइज को बढ़ाएगा, खाएगा पिएगा, और ये कन्वर्ट होगा किसके अंदर? रेडिया के अंदर, ठीक है, मैं इधर लिख रहा हूं अब रेडिया, और रेडिया कन्वर्ट होगा सर्केरिया, समझना सर्केरिया। अब समझना होगा थोड़ा, जो येलो कलर से दिखा रहा हूं ना, इनका फॉर्मेशन कितने रेडिया बन रहे हैं, यहां छह से आठ रेडिया बन रहे हैं, ठीक है, और यहां पर हर एक से टोटल छह से आठ हैं, ठीक है, टोटल लगभग मतलब हर एक से बनेंगे तो लगभग आप बोल सकते हो नब्बे से छियानवे टोटल सर्केरिया बन जाएंगे, ठीक है। तो रेडिया का जो फॉर्मेशन हो रहा है ना, रेडिया का फॉर्मेशन, तो यहां पर और रेडिया से सर्केरिया में यहां पर दोनों जगह यहां हो रहा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कौन सा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है? इसको बोलते हैं पार्थिनो, पार्थिनोजेनेसिस। पार्थिनोजेनेसिस बिना फर्टिलाइजेशन के, समझ रहे हो, डायरेक्टली एम्ब्रियो का बन जाना, egg convert into embryo, parthenogenesis. तो स्पोरोसिस साइज को बढ़ाएगा, खाएगा पिएगा और खा पी के तंदुरुस्त होगा ना, फिर क्या काम करेगा? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, पार्थिनोजेनेसिस करेगा, और यहां बनेंगे छह से आठ रेडिया, और हर एक रेडिया से पंद्रह से सोलह, तो छह से आठ रेडिया है तो लगभग नब्बे से छियानवे, नाइन्टी सिक्स सरकेरिया बन जाएंगे बाय पार्थी। यहां भी पार्थिनोजेनेसिस हो रही है, यहां भी पार्थिनोजेनेसिस हो रही है, दोनों ही जगह एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, समझ रहे हो। तभी तो मैंने बताया था सेकेंडरी होस्ट, ठीक है। तो मेरासीडियम लार्वा सेकेंडरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है, ठीक है। एंटर इन स्नेल, स्नेल में एंटर कर गया, स्पोरोसिस्ट रेडिया सर्केरिया ये स्नेल के अंदर देखने को मिलेंगे। फिर सर्केरिया क्या काम करेगा, सर्केरिया स्नेल से बाहर निकलेगा, सर्केरिया स्नेल से बाहर निकलेगा और स्नेल से बाहर निकल के कन्वर्ट हो जाएगा मेटा सर्केरिया के अंदर, मेटा, मेटा सर्केरिया लार्वा। और ये मेटासर्केरिया लार्वा इन्फेक्टिव स्टेज होती है किसके लिए, प्राइमरी होस्ट के लिए। क्यों? क्योंकि ये मेटासर्केरिया लार्वा लीफ से चिपक जाता है। फिर गोट और स्नेल आते, गोट और शीप आते हैं, लीफ को खाते हैं, तो मेटासर्केरिया सीधे उनके गट में चला जाता है। तो ये किसके लिए इन्फेक्टिव स्टेज है, infective stage for primary host. ये सारे मेन पॉइंट होते हैं कौन किसके लिए इन्फेक्टिव स्टेज होती है, ठीक है। तो यहां तीन लार्वा दिखाए मैंने आपको, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया स्नेल के अंदर होते हैं, ये सॉइल में होता है, ये सॉइल में होता है, ठीक है। ये सेकेंडरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है, ये प्राइमरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है। समझ में आया नहीं आया बताओ, ठीक है। फिर से बोल रहा हूं, मेरासीडियम लार्वा, ठीक है भाई, सबसे पहले मेरासीडियम लार्वा अंदर आकर के सिस्ट बनाएगा स्पोरोसिस्ट, फिर रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। मेटासर्केरिया प्राइमरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज, ठीक है, प्राइमरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज, और सर ये मेरासीडियम लार्वा सेकेंडरी होस्ट के लिए इन्फेक्टिव स्टेज। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, इसको पार्थिनोजेनेसिस होते हैं, कहते हैं, कहां पर, सेकेंडरी होस्ट में। प्राइमरी होस्ट में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है। तो मुझे लगता है ये चीज मैं समझ में आ गई होगी, कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए। ये काफी इंपॉर्टेंट लाइफ साइकिल थी, ठीक है। फैशियोला की, लिवर फ्लूक की बहुत बार बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन आए। तो टेपवर्म भी क्लियर हो गया हमारा, फैशियोला भी हमारा क्लियर हो गया। यहां पर हमारा ये वाला पार्ट फिनिश होता है, यहां तक कोई डाउट शाउट नहीं होना चाहिए। तो आपके चार phylum, चार phylum तरीके से करा दिए मैंने, बहुत तरीके से, बहुत कंसेप्चुअल, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको, बस एग्जाम्पल, ठीक है, और जो पॉइंट मैंने एडिशनल लिखा है बस वो एडिशनल पॉइंट, ठीक है, सफिशिएंट है, ठीक है। चलो ये वाली बात तो हमारी क्लियर होगी। अब हम बात करते हैं एसके हेलमंथीज, एस्केरिस की। एस्केल्मिन्थीज की बात करते हैं तो ये राउंड वॉर्म है, गोल कृमि, राउंड वॉर्म। एस्केल्मिन्थीज का मतलब है इनको नि, इनको निमेटोड भी बोलते हैं, सुना होगा आपने, अगर बायोटेक पढ़ा हो मुझसे या कहीं भी पढ़ा हो तो बायोटेक में मैंने बताया था टोबैको की रूट में नेमेटोड का इंफेक्शन था, जिसके ट्रीटमेंट के लिए हमने आरएनए इंटरफेरेंस एक टेक्निक ढूंढी थी, याद आ गया होगा। तो नेमेटोड सर्वव्यापी हैं, समझ रहे हो, प्लांट में भी इंफेक्शन करते हैं, एनिमल में तो करते ही हैं। हर बच्चे को, हर बच्चे को बचपन में एक बार नेमेटोड का इंफेक्शन हुआ होगा हंड्रेड परसेंट, समझ रहे हो। वही पेट में पड़ने वाले कीड़े, वही तो नेमेटोड है, ठीक है, समझ रहे हो ना, गोल कृमि, ठीक है। तो राउंड वॉर्म, एस्केल्मिन्थीस को हम बोलते हैं राउंड वॉर्म, हेलमिन्थीस मतलब वॉर्म, राउंड वॉर्म, ठीक है। द बॉडी, अब तो बेसिक चीजें तो देखो, इनकी और प्लेटी की चीजें काफी सिमिलर है, बोथ आर एंडोपैरासाइट, ठीक है। दोनों के अंदर ऑर्गन लेवल ऑफ, भाई वहां पर ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था, यहां organ system level of organisation है, ठीक है, समझना। पैरासिटिक एडेप्टेशन दोनों के अंदर है, पर वैसे अंतर आ जाएगा, ठीक है। वहां पर ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था, यहां organ system level of organisation है। दोनों ही एंडोपैरासाइट है, हैबिटेट इनका, ठीक है। सिमेट्री दोनों के अंदर बाइलेटरल है, दोनों ही ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, बट PLATYHELMINTHES एसिलोमेट थे, एस्केलमिन्थीस सूडोसिलोमेट होते हैं, पहला चैप्टर, ठीक है, समझ रहे हो। तो वो तो ध्यान, पहला चैप्टर हर जगह याद रखना पड़ेगा। मेटामेरिक सेगमेंटेशन अभी दोनों के अंदर ही नहीं मिलता, दोनों ही ए सेगमेंटेड हैं, समझ रहे हो। हाँ, यहां पर सिस्टम डेवलप हो गया था, well develop muscular pharynx develop हो गया था, tube within tube body plane मिलता है, यानी दो ओपनिंग होती है, माउथ और एनस, जबकि PLATYHELMINTHES में सिर्फ एक ही ओपनिंग होती है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है, ये ध्यान रखना है आपको, जो हर उसमें मैं बताऊंगा ही। अब आ जाओ भाई, एंडोपैरासाइट है, the body are Aschelminthes circular, cross section देखोगे तो सर्कुलर होती है, तब राउंड वॉर्म बोलते हैं, इसलिए इनको नेम राउंड वॉर्म बोलते हैं, ठीक है। ते में फ्री लिविंग होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, टेरिस्ट्रियल और पैरासिटिक प्लांट एनिमल सब जगह मिलते हैं, समझ रहे हो ना। Round worm have organ system level of organisation, yes, यहां पर organ system level of organisation develop हो चुका था। बाइलेटरली सिमेट्रिकल सभी हैं, अब तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाना आपको। ट्रिप्लोब्लास्टिक अभी सभी है, हाँ, पर अभी यहाँ सीलोम ट्रू डेवलप नहीं हुई थी, स्यूडो सीलोम थी। एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है क्योंकि यहाँ पर माउथ भी और एनस भी है, साथ में well develop, well develop muscular pharynx है। फेरिंग्स समझते हो, ये फेरिंग्स, इसकी मदद से आप किसी भी चीज को नहीं पानी पीते हो, फेरिंग्स में कॉन्ट्रैक्शन की वजह से पानी नीचे जाता है, ठीक है। ऐसे ही ये हमारी गट में रहता है और हमारे डाइजेस्टेड जूस या फूड को पीता है गुट गुट करके, गुट गुट करके, किसकी हेल्प से? वेल डेवलप मस्कुलर फेरिंग्स यहां डेवलप हो गया था। The excretory tube remove waste from the body cavity through excretory pore, यानी एक्सक्रीटरी ट्यूब है यहां पर, यानी एक्सक्रीटरी ट्यूब यानी एक्सक्रीटरी ऑर्गन कौन सा होता है? तो एक्सक्रीटरी ऑर्गन की बात करूं तो मैंने लिखाया था वैसे वहां पर भी, ठीक है।
रेनेट सेल बोलते हैं इसको, ठीक है, रेनेट सेल्स बोल सकते हो। इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है इनका, ऐसे ऐसे होती है एच शेप, ठीक है, बॉडी के अंदर होती है, राउंड वॉर्म की बॉडी के अंदर होती है, ऐसे मानो, ठीक है। यहां से फ्लूइड जाता है, फिल्टर होता है और यहां से एक्सक्रीटरी पोर से बाहर आ जाता है। इसको रेनेट सेल बोलते हैं, एच शेप होती है, ठीक है। चलो बस सबसे इंपॉर्टेंट लाइन तो उसका पॉइंट यही है, पॉइंट नंबर फाइव सिक्स नंबर, इसी पे क्वेश्चन आता है जो भी आता है, वेरी इंपॉर्टेंट। यहां पर सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलती है, डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी, मेल अलग होगा और फीमेल अलग होगा। फीचर्स क्या है मेल और फीमेल के, वो समझने। तो एक तरफ तो मैं मेल के बारे में लिखूंगा, एक तरफ मैं फीमेल के बारे में लिखूंगा। यहां ये तो है मेल, ये है फीमेल, ठीक है। एक तरफ हम मेल को एक्सप्लेन करने वाले हैं, एक तरफ हम फीमेल को एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। फीमेल, मेल, ठीक है। अब देखो सबसे पहले साइज की बात करूंगा, जरा देखो, जरा बताओ मेल का साइज कैसा है? स्मॉल। फीमेल का साइज बताओ जरा, साइज लार्ज। ध्यान से देखोगे मेल, मेल का टर्मिनल एंड कर्व्ड है, कर्व्ड टर्मिनल एंड ध्यान से देखो कि कर्व्ड है, इस तरीके कर्व बना हुआ है टर्मिनल एंड, ठीक है। यहां टर्मिनल एंड स्ट्रेट है, इससे मतलब नहीं है, ये टर्मिनल एंड है, स्ट्रेट है। इन्हीं पे क्वेश्चन मिलेंगे आपको, एंड स्ट्रेट, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अगर मैं टर्मिनल एंड का अलग से डायग्राम बना के दिखाऊं तो टर्मिनल एंड कैसा होगा, ऐसा, इस तरीके से कर्व्ड होता है, ठीक है। और इस कर्व के अंदर यहां पर दो ऐसे काइटिन से मिल, मतलब इसे एक कांटेनुमा संरचना होती है, इसको इसको बोलते हैं सीटे, पीनियल सीटे, इनको हम बोलेंगे पीनियल सीटे। और यहां पर एक सिंगल ओपनिंग होती है, इसको बोलते हैं क्लोएका। ये नहीं, यही है, यहीं पर क्लोएका होती है, क्लोएका प्रेजेंट होती है, ठीक है। क्लोएका क्या है? इट इज कॉमन ओपनिंग है, कॉमन ओपनिंग है फॉर किसके लिए? Excreta and genitalia. Excreta genitalia की कॉमन ओपनिंग होती है, समझना मेरी बात। एक्सक्रीटा जेनाइटेलिया की कॉमन ओपनिंग होती है, क्लोएका बोलते हैं। और यहां पर आपको ये है, आपको कहते हैं सीटे, पीनियल सीटे, यहां पीनियल सीटे ये कॉपुलेशन में हेल्प करते हैं, समझाऊंगा, ठीक है। यहां पर सिंगल टेस्टीज होती है, सिंगल टेस्टीज, टेस्टीज एक ही होगी इनके पास। जबकि अगर फीमेल में बात करें ना, तो फीमेल के अंदर यहां पर होता है जेनिटल पोर, और यहां पेयर में होते हैं सब कुछ, ठीक है। इसके अंदर यहां कनेक्शन होगा वन पेयर ओवरी, यहां पेयर में ओवरी होती है, इसके बाद सिंगल टेस्टिस होती है, ठीक है, समझना। जेनिटल पोर यहां पर है तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा एनस, यानी क्लोएका नहीं होती यहां पर, ठीक है, यहां क्लोएका नहीं होती, क्लोएका एब्सेंट होती है, क्लोएका नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो, क्लोएका नहीं है, पीनियल सीटे क्लोएका ये नहीं होते, ठीक है। टर्मिनल एंड स्ट्रेट होता है, लार्ज होते हैं, यहाँ वन पेयर ओवरी होती है, वहां सिंगल टेस्टिस होती है। टर्मिनल एंड इसका स्ट्रेट होता है, कर्व्ड नहीं होता। ये मेन फीचर है। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म मिलती है, मतलब मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगा, इसी को बोलते हैं सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म। डीयू का मतलब ही होता है सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म।
सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म, यानी मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं, उनके फीचर्स पे क्वेश्चन आता है। तो ये सारी मैंने पॉइंट लिखा दिए हैं, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको, यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, राउंड वॉर्म के अंदर। अब बेसिक है फर्टिलाइजेशन, भाई बाहर पानी में तो होते नहीं है, ठीक है, तो फर्टिलाइजेशन तो इंटरनल ही होगा, ठीक है, इंटरनल ही होगा। जब सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म है तो भी क्रॉस ही होगा। डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, मे भी डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, इस पर क्वेश्चन आता है, मे भी डायरेक्ट, डायरेक्ट भी है, ठीक है, और इनडायरेक्ट भी है, आप समझ रहे हो, डायरेक्ट भी है इनडायरेक्ट भी है, यानी लार्वा भी मिलता है और किसी किसी के अंदर लार्वा नहीं भी मिलता है, आप समझ गए ना मेरी बात। डेवलपमेंट दोनों टाइप से होता है, कोई डाउट? यहां तक एकदम कंसेप्ट सेट हुआ होगा, ठीक है। तो टारगेट तो हमारा पूरा हो चुका है। इसमें आपको जो एग्जाम्पल याद रखने हैं, क्या क्या, एस्केरिस ध्यान रखना है, एस्केरिस को हम डिटेल में पढ़ाएंगे ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज के अंदर, ठीक है। एस्केरियासिस कॉज करता है एस्केरिस, ठीक है, वहां पर भी हम इसको डिटेल में पढ़ाने वाले हैं, समझ रहे हो ना मेरी बात, ठीक है, वहां भी हम कराने वाले हैं, पर बेसिक बस इतना ध्यान रखना। ऐड तो कर ही दूं एक लाइन, राउंड वॉर्म एस्केरिस की अगर मैं बात करूं, जगह है लाइफ साइकिल मोनोजेनेटिक होती है, मोनो नहीं, एक ही होस्ट होगा ह्यूमन, बच्चों को सबको इन्फेक्शन होता है इसका, ठीक है। इन्फेक्टिव स्टेज एम्ब्रियोनेटेड एग, तभी तो कहते हैं सब्जियां अच्छे से धो के खाओ, पानी साफ सुथरा पियो, ठीक है, क्योंकि हमारी गट में रहता है, गट से सीवेज वाटर में जाता है और सीवेज वाटर को ही हम यूज करते हैं, जितने भी सैलेड वगैरह ग्रो करते हैं खेतों पर, वहां यही यूज किया जाता है, तो वहां से उसमें चिपक जाता है। तो इसलिए ध्यान रखना चाहिए कि सीवेज वाटर ड्रिंक वाटर में तो नहीं मिल रहा, सीवेज कहीं आप सब्जियां या सैलेड खा रहे हो, फ्रूट्स ले रहे हो, ठीक है, स्पेशली सैलेड की बात आ रही है, तो उसको प्रॉपर वॉश करके खाओ, ठीक है, वहां से इसका इन्फेक्शन फैलता है, सबको होता है, दर्द सॉइल में तो मिल ही जाता है, ठीक है। अच्छा, कंटामिनेशन किसके थ्रू होता है? Through contaminated food and water.
ठीक है, दो तीन पॉइंट याद रखना इसके। अच्छा, एक बाउचेरिया बैनक्राफ्टी neet में लगभग हर साल क्वेश्चन आता है, पर ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज से उठा लेते हैं इसको, समझना, वहां डिटेल थोड़ा डिटेल में दे रखा है वहां पर, पर यहां भी मैं लिखा देता हूं, ठीक है। बाउचेरिया या फाइलेरिया वो हम बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें भी दो तीन पॉइंट ऐड कर लो। इसकी लाइफ साइकिल कैसी होगी? इसकी लाइफ साइकिल डाइजेनेटिक होती है, डाइजेनेटिक यानी दो होस्ट होंगे इसके अंदर, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी होस्ट कौन होगा इसका? ह्यूमन। सेकेंडरी होस्ट मॉस्किटो, कौन सा? क्यूलेक्स। मतलब इंडिया में मोस्टली क्यूलेक्स ही होता है, पर कहीं कहीं एडीज भी होता है, ठीक है, समझ रहे हो, ये ध्यान रखना है आपको। करता क्या है ये? कॉज एलिफेंटियासिस। जब ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज पढ़ोगे तो वहां पर एलिफेंटियासिस का एक डायग्राम दे रखा है बहुत बड़ा, इसलिए वहां डिटेल में लिखाता हूं मैं, ठीक है, ठीक है। एलिफेंटियासिस बोल सकते हो, ठीक है, फाइलेरियासिस भी बोल सकते हो। एलिफेंटियासिस फाइलेरियासिस में होता क्या है? इन्फ्लामेशन ऑफ लिम्फ नोड। इसमें होता क्या है? इन्फ्लामेशन होता है, इन्फ्लामेशन ऑफ लिम्फ नोड। जो बॉडी का लोअर पार्ट होता है ना, उसके लोअर पार्ट में इन्फ्लामेशन हो जाता है लिम्फ नोड में बहुत ज्यादा, और कहीं कहीं ब्लॉकेज की वजह से लिम्फ ऊपर नहीं आ पाता और लोअर पार्ट में डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से सॉइल अप, सॉइलिंग, सॉइलिंग हो जाती है और पैर हाथी पांव जैसा हो जाता है, इसलिए इसको एलिफेंटियासिस बोलते हैं, समझ रहे हो, हाथी पांव रोग या फाइलेरियासिस बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। प्राइमरी होस्ट तो ह्यूमन ही होगा, सेकेंडरी होस्ट क्यूलेक्स होगा। समझे या नहीं समझे बताओ? यहां तक ब्रेन में सेट होना चाहिए। और लास्ट वाला है hook worm, hook worm Ancylostoma, Ancylostoma hook worm. Hook होता है, हुक की हेल्प से ये हमारे पैरों में चिपक जाता है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो नाम ही याद रख लो तो बहुत जरूरी है। पर ये ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में दे रखे हैं दो, एस्कैरियासिस यानी एस्कैरिस और बाउचेरिया वॉर्म। तो दो तीन पॉइंट लिखा दिए, वहां पर एक बार रिवीजन में आ जाएंगे, मतलब आपको और याद आ जाएंगे अच्छे से, ठीक है। द्रोणा सीरीज में कराने वाला हूं मैं क्या, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज, और उसमें वो दो चीजें भी ऐड कर रहा हूं जो इस साल neet में ऐड हुई हैं, ठीक है, एकदम लेटेस्ट अपडेशन के साथ, ठीक है। तो जिनको ट्वेल्थ का करना है वो वहां से करेंगे। तो ये आपका एसके हेलमिन्थीज का अंत होता है, यानी आज का टारगेट हमारा पूरा होता है, ठीक है। तो थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट। आज का टारगेट अपना पूरा हुआ, पांच phylum करा दिए हैं मैंने, एकदम ब्रेन में सेट होने चाहिए एक एक कंसेप्ट के साथ, ठीक है। तो अगला जो टारगेट होगा उसमें रिमेनिंग, रिमेनिंग नॉन कॉर्डेट्स के phylum सारे हो जाएंगे, यानी नॉन कॉर्डेट आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर बचेगा कॉर्डेटा, तो दो लेक्चर में मैं कॉर्डेटा खत्म करा करके इस सीरीज को बेहतरीन तरीके से एंड करूंगा, ठीक है। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट, बाय बेटा, बाय बाय।